टॉपिक रहेगा comprehensive review. चैप्टर आपका ये चैप्टर है 11। तो इसमें हमें क्या करना है, अभी तक हमने केवल 9 चैप्टर पढ़े हैं, एक चैप्टर और बाकी आपका 10 जो मैं आपको अभी स्टार्ट करूंगा इसके बाद। इसमें शुरू से लेके एंड तक जितना हमने अभी तक किया है पूरा रिकॉल है, just it's a recall session, just a recall and just review regarding automation with Ansible. तो इसमें हम पूरा का पूरा अभी तक हमने जितना पढ़ा है उसका पूरा रिकॉल करेंगे। रिकॉल करने के बाद फिर हम आगे जो एक चैप्टर और बचा है आपका चैप्टर 10, उसको हम करने वाले हैं। ठीक है, चलिए तो मैं स्टार्ट करता हूँ इसको। तो सबसे पहले हम जितने चैप्टर्स अभी हमने पढ़े हैं ये सब चैप्टर्स यहाँ पे आपको दिख रहे हैं, ये चैप्टर्स। ठीक है, स्टेप बाय स्टेप ये सारा प्रोसेस हम यूज करेंगे। तो पहला चैप्टर आपका है डेप्लॉइंग एंसिबल, ये चैप्टर हम स्टार्ट करेंगे। ठीक है, तो डेप्लॉइंग एंसिबल हमें क्या करना है, in this review you will install Ansible. हमें एंसिबल की इंस्टॉलेशन करनी है, किस मशीन पर करनी है, वर्क स्टेशन मशीन पर करनी है। Use it as a control node, आप उसको एज अ कंट्रोल नोड के रूप में यूज करोगे। एंड कॉन्फ़िगर इट, और इसे कॉन्फ़िगर करना है for connections to manage host server A and server B. Use ad hoc command, आपको उसमें एडॉक कमांड का यूज भी करना है, ये सारा काम करना है। तो इसमें हमें इंस्टॉलेशन करनी है, एडॉक कमांड का यूज करना है। तो दो प्रैक्टिकल हमें पूरे इस लैब में परफॉर्म करने हैं। ये पूरा का पूरा इन्होंने सेटअप दिया है कि क्या क्या काम आपको इसमें करना है। So these are some instructions that are to be followed in whole lab. तो ये बस आपको पहले क्या करना है, लैब को स्टार्ट करना है। तो देखिए हम क्या करते हैं, लैब को स्टार्ट कर लेते हैं। तो लैब को स्टार्ट करने के लिए इन्होंने एक लैब सेटअप दिया है, ये रहा जो आपको स्टार्ट करना है। तो यहाँ से हमारा सॉल्यूशन स्टार्ट है। तो सबसे पहली कमांड आपको क्या करनी है, ये कमांड आपको इसमें टाइप करनी है। तो यहाँ से हमें क्या करना है, इस कमांड को यहाँ से कॉपी करना है या पेस्ट करना है। ठीक है, तो ये पूरा का पूरा लैब रेडी कर देगा। वर्क स्टेशन रीचेबल है, सर्वर ए मशीन रीचेबल है, सर्वर बी मशीन रीचेबल है। कंट्रोल नोड पे कोई पैकेज होगा तो उसे हटाएगा पहले, फिर उसमें क्या करेगा, वर्किंग डायरेक्टरी क्रिएट करेगा। तो देखिए मैं यहाँ पर हूँ अभी, तो देखिए मेरे पास पहला एक फोल्डर बन के आ गया रिव्यू डेप्लॉय करके। तो देखिए यहाँ पे आपको फोल्डर दिख रहा होगा कि यहाँ पे देखिए इसमें आओगे यम इंस्टॉल एंसिबल। तो आप स्टूडेंट यूजर से हो तो इंस्टॉल की जगह पे पहले चेक करो कि इसमें एंसिबल का पैकेज है कि नहीं है। तो आपको पहले लिस्ट करना है और पासवर्ड देना है स्टूडेंट।
ठीक है। तो आपको यहाँ पे दिखेगा कि आपका ये पर्टिकुलर पैकेज क्या है, अभी इंस्टॉल नहीं है, देखिए अवेलेबल है। तो आपको सबसे पहला काम क्या करना है, पैकेज को इंस्टॉल करना है। तो हमने यहाँ से क्या किया, पैकेज को इंस्टॉलेशन करनी है, तो यहाँ से पैकेज इंस्टॉल हो जाएगा। देखिए देन अब आपको क्या करना है, दूसरा काम क्या करना है इसमें आपको on control node create inventory file. आपको एक इन्वेंट्री फाइल बनानी है। कहाँ पर बनानी है, अपने होम डायरेक्टरी के अंदर, रिव्यू डेप्लॉय के अंदर। तो देखो मैं अभी किसमें आता हूँ, सीडी करके रिव्यू डेप्लॉय में आ जाता हूँ। तो देखिए मेरे पास यहाँ पर जस्ट ब्लैंक है फोल्डर, अभी कुछ नहीं इसमें। So first of all install the package, then you should create a static inventory file. In which location? In this particular location. तो containing a group name, group का नाम देना है आपको डेब, डेब नाम का ग्रुप बनाना है। This group consist should consist the manage host. इसमें कौन कौन से मैनेज होस्ट होने चाहिए, कह रहा कि एक सर्वर ए मशीन होना चाहिए इसके अंदर, एक सर्वर बी मशीन की एंट्री होनी चाहिए। तो पहला काम क्या करोगे, पैकेज को इंस्टॉल करना है आपका, उसके बाद ये काम आपको स्टार्ट करना है। तो पहले देखिए लिस्ट किया था अभी हमने, अब मैं यहाँ पे करता हूँ इंस्टॉल किया, एंसिबल पैकेज इंस्टॉल होगा, एस एच एस पास इंस्टॉल हो रहा है आपका पाइथन थ्री का ये वाला पैकेज। तो तीन पैकेज इसमें इंस्टॉल हो रहे हैं देखिए। तो जस्ट वाई प्रेस कर दीजिए आप, ये पहला काम हो गया how to install एंसिबल। तो ये इंस्टॉलेशन वाला पार्ट कंप्लीट हो गया हमारा, इंस्टॉल हो गया आपका। इंस्टॉल होने के बाद दूसरा टास्क क्या करना है आपको परफॉर्म, एक कॉन्फ़िगरेशन फाइल, मतलब आपको एक इन्वेंट्री फाइल बनानी है जिसे आपको कॉन्फ़िगर करना है। तो आपको क्या करना है, किस नाम से बनानी है आपको, इन्वेंट्री के नाम से बनानी है। तो विम कर लीजिए आप यहाँ पर, और इन्वेंट्री के नाम से आपको इन्वेंट्री फाइल बनानी है। और देखिए आपको इसमें लिखना क्या है, ये चीज़ लिखनी है इसमें। तो आई प्रेस करिए, जस्ट कोई भी नाम नाम दे दीजिए, बट हमें यहाँ पे जो नाम देना है वो डैप देना है। और इसमें हमने लिखा server A dot lab dot E X A M P L example dot com, ये लिख दिया मशीन मैंने। दूसरा मशीन की एंट्री करनी है, server B dot lab dot example dot com, ये दूसरी मशीन की एंट्री होगी। तो आपको यहाँ पे बनाना है इन्वेंट्री फाइल। क्या बनाना है आपको इसमें, अच्छा कोई दिक्कत नहीं, कोई दिक्कत नहीं, अगर आपका कोई इशू है कोई दिक्कत नहीं, मैं आपको ना आ, कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे बात बता देना, ठीक है। ठीक है रवि, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। तो देखिए ये हमें क्या करना है, बनाना है, उसके बाद क्या करना है, राइट एंड क्विट करके इसको सेव कर देना है। ये सेव हो गया आपका। दूसरा काम क्या करना है, क्रिएट एन कॉन्फ़िगरेशन फाइल। एक कॉन्फ़िगरेशन फाइल बनानी है इसी फोल्डर के अंदर, किस नाम से, ansible.cfg के नाम से। The configuration file should reference, इसमें जैसे कि आपका रेफरेंस का मतलब इन्वेंट्री फाइल की लोकेशन का पाथ आपको इसमें प्रोवाइड करना है। Add the following entries to the configuration to configure the inventory file. Dot का मतलब प्रेजेंट वर्किंग डायरेक्टरी में चेक करो, इन्वेंट्री नाम से फाइल है, तो बार बार आपको ये इन्वेंट्री फाइल की लोकेशन आपको एनसिबल कमांड या एडो कमांड के थ्रू देने की जरूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है। तो देखिए अगर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, एक कमांड चलाता हूँ एनसिबल, एक कमांड आपको मैं टाइप कर दिखाता हूँ, एनसिबल हाइपन हाइपन वर्जन, ये आपको बता रहा है एनसिबल से रिलेटेड चीजें, ठीक है। तो ये इसकी कॉन्फ़िगरेशन फाइल है देखिए, ठीक है। और ये इसका देखिए पाइथन का वर्जन है 3.6, और देखिए एट रेड हैट 8.2, 2.8 ये आपको दिखा रहे हैं। अब आपको देखिए इसमें क्या करना है, एक कमांड टाइप करनी है ansible server a dot lab dot example dot com hyphen hyphen list hyphen hosts. अपने होस्ट की एंट्री चेक करनी है आपको यहाँ पर, ठीक है ना, कि होस्ट जो भी आपने एंटर किया है, तो देखो यहाँ पे आपकी एंट्री क्या दिखा रहा है अभी आपको जीरो दिखा रहा है ना, तो मुझे बताना पड़ेगा कि ये मेरी एंट्री है वो कहाँ रखी है, किस किस पर्टिकुलर इन्वेंट्री फाइल में रखी है। तो ये मुझे बार बार प्लेस करना पड़ता है, हाइपन आई करके इन्वेंट्री फाइल का पाथ देना पड़ेगा। तो मैं चाहता हूँ कि जब भी मुझे इसमें मशीन में चेक करना है कि कौन कौन से सर्वर्स इस पर्टिकुलर इन्वेंट्री फाइल के अंदर रखे हुए हैं, तो देखिए यहाँ पे मैंने स्टार लगा दिया, तो दो सर्वर जो मैंने एंट्री की थी आपके सामने, सर्वर ए मशीन की एंट्री, सर्वर बी मशीन की एंट्री, ये किसको बता दो, कॉन्फ़िगरेशन फाइल को बता दो। तो बार बार ये आपको इस तरह से एंट्री नहीं करनी पड़ेगी। हम ये काम क्यों कर रहे हैं यहाँ पर इन्वेंट्री एनसिबल फाइल के अंदर, जिससे कि वो केवल क्या करेगा, इस एनसिबल फाइल को पढ़ेगा, क्योंकि आपकी एनसिबल की जो कॉन्फ़िगरेशन फाइल है वो क्या है, देखिए यही तो फाइल है आपका ईटीसी एनसिबल। अगर मेरे पास एक कॉन्फ़िगरेशन फाइल होगी अभी तो इस फाइल को पढ़ेगा। अगर मैं इस नाम से क्या करूंगा, एक फाइल बना दूंगा, फिर ये इस फाइल ही फाइल को पढ़ेगा। अगर मैं इस नाम से क्या करूं, अपने सिस्टम पर एक कॉन्फ़िगरेशन फाइल बना दूं, देखो ब, बना दी। अब देखिए वर्जन चेक करिए आप इसमें। अब ये किस फाइल को पढ़ रहा है, देखिए इस वाली फाइल को पढ़ेगा। इस वाली फाइल में जो भी एंट्री होगी, अभी तो मैंने जस्ट ब्लैंक फाइल बनाई है ना आपकी, ये जो एंट्री आप कहाँ कर रहे हो इसको कॉन्फ़िगरेशन फाइल में करोगे एंट्री। तो देखिए ये एंट्री आप यहाँ करोगे तो ये केवल इस फाइल को पढ़ेगा। अब देखिए अगर मैं ये वाली कमांड फिर से टाइप करता हूँ, अभी भी देखिए, अब देखिए मैंने फाइल बना दी इसमें। अगर मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, इस एंट्री को नहीं टाइप करता तो देखिए इसमें एंट्री में कुछ दिखाएगा नहीं, तो ये मैं किसको बता दूंगा, इस कॉन्फ़िगरेशन फाइल को। तो आप क्या करोगे, इस नाम से कॉन्फ़िगरेशन फाइल बनाओगे और वहां पे ये वाला लिख दोगे इसमें। तो देखिए मैं क्या करने वाला हूँ, मेरे पास कॉन्फ़िगरेशन फाइल है, विम के अंदर जाओ, कॉन्फ़िगरेशन फाइल के अंदर ये एंट्री लिख दो। एक डिफॉल्ट नाम का सेक्शन क्या करो, उसमें डिफाइन करो डिफॉल्ट सेक्शन, डिफॉल्ट। इस डिफॉल्ट सेक्शन में बता दो इन्वेंट्री फाइल का पाथ कहाँ रखा है, तो ये ऑटोमेटिकली उस इन्वेंट्री फाइल को पढ़ेगा। आपको बार बार मैनुअली इन्वेंट्री फाइल का पाथ आपको बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, इसलिए हम कॉन्फ़िगरेशन फाइल में ये पाथ पूरा लिख देते हैं। इन्वेंट्री इक्वल का साइन लगाया मैंने इसमें, डॉट का मतलब बता दो कि प्रेजेंट लोकेशन में ही चेक करना है आपको, जहाँ पे मैं काम कर रहा हूँ ना, जिस कमांड को मैं जिस लोकेशन से चला रहा हूँ वहीं पे आपको चेक करना है कि अंदर चेक करना है। इन्वेंट्री के नाम से बनेगा आपका फाइल रखा हुआ है इन्वेंट्री, ठीक है। अभी आपने यहाँ पे बता दिया। अभी जब मैंने यहाँ पे ये कमांड टाइप की थी आपके सामने तो एरर आया था अभी आपका। अब मैं उस कमांड को दोबारा से फिर चला रहा हूँ, देखिए अब आपको कोई एरर आया क्या, क्योंकि अब ये ऑटोमेटिकली उस पर्टिकुलर इन्वेंट्री फाइल को पढ़ लेगा, समझ गए ना। इसलिए अब देखो वर्जन कमांड से चेक करो, वर्जन कमांड से ये हमारी कॉन्फ़िगरेशन फाइल है, इसमें जो हमने एंट्री की है ये वाली एंट्री वो अपने आप लेता रहेगा। पहला कंसेप्ट हो गया। तो हमने ये यहाँ तक करके देखा। नेक्स्ट क्या कह रहा है, एग्जीक्यूट एन एडॉक कमांड। एक एडॉक कमांड चला के देखो, using the privilege escalation to modify the content of ETC. तो ईटीसी के अंदर एमओटीडी के अंदर आपको क्या करना है, कुछ मॉडिफिकेशन करना है। फॉर किसमें करना है, सर्वर ए के अंदर करना है, सर्वर बी के अंदर करना है। टू कंटेन द स्ट्रिंग, इसमें लिखना क्या है आपको, मैनेज्ड बाय एनसिबल, ये आपको कुछ स्ट्रिंग पास करानी है, मतलब ये पर्टिकुलर कंटेंट आपको इस पर्टिकुलर ईटीसी के अंदर एमओटीडी फाइल के अंदर लिखना है आपको। बट लिखना किससे, एडॉक कमांड के थ्रू लिखना है। इट मीन्स आप यहाँ बैठे हो वर्क स्टेशन पर, ईटीसी आपको सर्वर ए मशीन में जाना है, सर्वर ए मशीन में जा करके ईटीसी के अंदर एमओटीडी नाम की फाइल बनानी है। एमओटीडी नाम की फाइल बनाने के बाद उसमें ये कंटेंट प्लेस कर देना आपको।
ठीक है, कहाँ करना है? रिमोट सिस्टम पर, by using the remote user. तो रिमोट यूजर क्या लिया इन्होंने, देखिए डेवऑप्स, जो उस मशीन पे जाओगे तो लॉगिन किससे करोगे, एसएसएच कर, करना है तो लॉगिन किससे करोगे, इस पर्टिकुलर यूजर से। बी का मतलब बिकम, बी का मतलब यहाँ पे क्या हो जाएगा, बिकम, बिकम यूजर क्या है आपका, यू, ये बन जाएगा आपका बिकम यूजर। ठीक है, तो ये मतलब है इस पर्टिकुलर पूरी कमांड का। तो देखते हैं इस कमांड को यूज करके। तो आपको क्या करना है, इस पूरी कमांड को यहाँ से कॉपी करना है। तो देखिए मैंने इस पूरी कमांड को यहाँ पे कॉपी किया और आर्गुमेंट आपने पास कर दिया। अब देखिए मैं पूरा कमांड कॉपी करना आपको समझाऊंगा इस कमांड का मतलब क्या है। कि आपको एनसिबल कमांड है, एक एडो कमांड है, इस पर्टिकुलर ग्रुप, ग्रुप का नाम क्या रखा देखो हमने यहाँ पे डेव रखा था ना, कि ये काम आपको इन दोनों सिस्टम पे करने हैं, तो केवल ग्रुप का नाम रख दो आप। इस मशीन पे जाओ, एम का मतलब मॉड्यूल, मॉड्यूल कॉपी करना है आपको, कॉपी मॉड्यूल यूज करके आर्गुमेंट पास कर दिया आपने, क्या पास कर दिया, ये कंटेंट उसमें आपको रखना है, उस पर्टिकुलर फाइल जो क्रिएट करनी है। डेस्टिनेशन ये है, ईटीसी के अंदर एमओटीडी नाम से एक फाइल बनानी है। तो यहाँ से देखिए सिंगल कोट स्टार्ट किया, यहाँ तक सिंगल कोट बंद हो गया, ये पूरा टास्क हो गया, यहाँ से यहाँ तक एक आर्गुमेंट हो गया, यहाँ से यहाँ तक क्या हो गया आपका, एक आर्गुमेंट हो गया। बी का मतलब बिकम, यू का मतलब यूजर, क्योंकि ये यूजर डेवऑप्स, ये कैसा यूजर है, सूडो यूजर है, तो ये ऑटोमेटिकली सूडो के थ्रू वो कमांड चला देगा, क्योंकि ईटीसी के अंदर जाने के लिए किसी नॉर्मल यूजर को परमिशन नहीं होती है। अगर आपने बी नहीं लगाया तो ये कमांड नहीं चलेगी। आपको चाहो तो चेक कर लो आप इसको। जब मैं इस कमांड को चलाया तो देखिए कमांड नहीं चली, एरर आ गया इसमें आपका, क्योंकि जब तक आपके पास उस पर्टिकुलर लोकेशन में जाने की परमिशन नहीं होगी, तो बी का मतलब बिकम, सूडो के थ्रू चलाना कमांड को। अब देखिए कमांड आपकी चल गई है। इसने क्या किया, दोनों मशीन पे ईटीसी एमओ, ईटीसी के अंदर एमओटीडी नाम से फाइल बना दी, फाइल बन गई आपकी। फाइल बनने के बाद देखो आप चेक कर सकते हो, सर्वर ए मशीन में गया पहले, ये चेंज स्टेटस में ट्रू आ रहा है, चेकसम वैल्यू इसकी ये है, डेस्टिनेशन ये है, जीआईडी इसकी ये है, ग्रुप आईडी ये है, एमडी फाइव चेकसम ये है आपका, मोड क्या है, ये परमिशन इसने दी है, ओनर कौन है इसका, ये ओनर है। ऐसी इसका कॉन्टेक्स्ट क्या अप्लाई किया बाय डिफॉल्ट इसने, ये ईटीसी अंडरस्कोर टी करके। साइज कितना है, 19 बाइट का साइज है इसका। सोर्स क्या है, होम के अंदर एनसिबल, ये सब कुछ बता रहा है। स्टेट क्या एक फाइल बनी है, यूजर आईडी क्या है इसकी है, ये सेम यहाँ पे लिखा हुआ आपका। तो ये बी मशीन का स्टेटस है, ये मशीन ए का स्टेटस, दोनों मशीन पे फाइल बन गई। अब आपको फाइल चेक करनी है एक्चुअल में, तो करना क्या पड़ेगा आपको चेक करने के लिए भी कमांड है। तो देखो यहाँ पे इन्होंने क्या किया है, ये कमांड चला दी, देखो यहाँ पे पूरा स्टेटस वही दिख रहा है सेम टू सेम। ये कमांड आपकी देखिए चल गई, चल गई। आपको चेक करना है तो बस चेक करके दिखाया, लो एक्सरसाइज खत्म होगी। एनसिबल की मैंने आपको कितनी सारी कमांड बताई थी, तो यहाँ पे पूरा छोटा सा रिव्यू है जस्ट कि देखो एडॉक कमांड चला के देखो और एनसिबल का पैकेज इंस्टॉल करके देखो, तो एक एक्सरसाइज देखिए खत्म हो गई आपकी। तो देखिए इसको कमांड को भी यूज कर देखते हैं कि वो पर्टिकुलर फाइल बनी या नहीं बनी, ठीक है। ईटीसी के अंदर एमओटीडी नाम से एक फाइल बननी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे बन गई आपकी फाइल ये, ठीक है। अब मैं इसको प्रूव करता हूँ, देखिए ये लिखा था, अब मैं एस एच एस कर रहा हूँ। देखो यहाँ पर मैंने कहा S T U D N T DevOps में जाइए, डेवऑप्स के थ्रू कर लो, DevOps at the rate server A. जब मैं सर्वर ए में आया तो देखो यहाँ पे क्या लिखा गया, मैनेज बाय ये। तो ईटीसी फाइल के अंदर जो भी आप एंट्री करते हो ना, ETC D MOTD message of the day, जब आप लॉग इन करते हो तो ये मैसेज आपको शो करता है। आपने कहा सर ऐसा कैसे, चलो मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर मैंने यहाँ पे क्या किया, इसकी जगह पे कुछ और लिख दिया, इसकी जगह पे मैनेज बाय एनसिबल की जगह पे, तो वो यहाँ पे प्लेस हो जाएगा, वही वैल्यू यहाँ पे आपकी आ जाएगी। देख रहे हैं आपका ये, <coughs> तो ये कंसेप्ट है। देखो ये लैब पूरी कंप्लीट हो गई है, मैं इस लैब को फिनिश कर देता हूँ। ग्रेड चला के देखो कि आपने जितना काम किया वो सब कुछ ठीक है गलत है, तो देखो पास पास आ गया आपका, इसका मतलब सब कुछ ठीक हमने किया है। अब आपका क्या करना है, लास्ट लैब को क्या कर देना है, फिनिश कर देना है। इससे हमें आइडिया लग जाता है कि एक्चुअल में हम जो काम कर रहे हैं वो सही है गलत है। सक्सेसफुली आ गया आपका, सक्सेसफुली डिलीट हो गया। दूसरा कंसेप्ट क्या है, ये एक्सरसाइज है क्रिएटिंग प्लेबुक। एक प्लेबुक आपको क्रिएट करनी है, ठीक है। बस दो मिनट का टाइम देना, मैं अभी स्टार्ट करता हूँ इस वाली लैब को, उसके बाद मैं तीसरी लैब स्टार्ट करूँ। उसमें टोटल तीन लैब है, पहले इन तीनों लैब को करेंगे, उसके बाद चैप्टर टेन स्टार्ट करेंगे। बस दो मिनट देना बस मुझे। अब देखिए आपका दूसरी जो लैब है वो क्या है, क्रिएटिंग प्लेबुक। आपको प्लेबुक बनानी है। In this review you will create three playbook. इसमें आपको तीन प्लेबुक बना करके चेक करनी है। In Ansible project directory, directory का नाम क्या होगा, रिव्यू प्लेबुक करके। One playbook to ensure LFTP.
मतलब आपको इसमें एफटीपी कॉन्फ़िगर करना है, इंस्टॉल करना है। और should FTP client one playbook will ensure VSFTPD should be installed. तो इसमें आपको सारी चीज़ें ये काम करना है। एफटीपी सर्वर वन प्लेबुक आपका इस तरह से देखेगा, ये सारी चीज़ें ये सब इंस्ट्रक्शन लिखी है। तो पहले क्या करना है, पहले स्टैटिक बनाओ, ये सारा काम करो, यहाँ पर सब लिखा हुआ है, कॉन्फ़िगर करो इसको, यहाँ पर प्लेबुक बनाइए आप, यहाँ पर सेकंड प्लेबुक बनाइए, कॉन्फ़िगरेशन करिए आप इसमें जिंजा टेम्पलेट का यूज करके। ये कुछ आपको इसमें क्या डिफाइन करने हैं, वेरिएबल डिफाइन करने इस तरह से, इस तरह से ये वेरिएबल आपको यहाँ पर डिफाइन करने, तीन वेरिएबल डिफाइन हो जाएगा आपके। अब इस तरह से पूरा का पूरा कंसेप्ट चलेगा। फिर आपको इंश्योर करना है, ये भी इंश्योर करना है, ये भी सब इंश्योर करना है, ये सब बनाना है आपका। देखो कितना बहुत बड़ी प्लेबुक है आपका। तो देखिए सबसे पहले हमें यहाँ से स्टार्ट करना है। लॉगिन किया हमने वर्क स्टेशन मशीन में स्टूडेंट यूजर से, और पासवर्ड आपका स्टूडेंट रहेगा। इस लैब को स्टार्ट कर लोगे, पहला स्टेप हो गया जो हम स्टार्ट कर चुके हैं। रिव्यू करके आपका आ गया, सीडी करके इसके अंदर चलिए रिव्यू के अंदर, रिव्यू प्लेबुक के अंदर, ठीक है। आगे इसके अंदर हम यहाँ पे देखिए एक डिफॉल्ट करके टेम्पलेट करके एक बाय डिफॉल्ट आपकी प्लेबुक लिखी हुई है, एक वेयर्स करके लिखी हुई है, एक यहाँ पे इस तरह से लिखी हुई है। तीन इसमें प्लेबुक बाय डिफॉल्ट इसमें क्रिएटेड है। कह रहा कि as per student user on work station आपने इसमें लॉगिन किया है, क्रिएट इन्वेंट्री फाइल। पहला काम क्या करिए, आपके पास इन्वेंट्री फाइल नहीं, देखो आपको पहले इन्वेंट्री फाइल बनाना सीखना है पहले यहाँ पे आपको, क्योंकि लास्ट टाइम हमने सीखा था, इसमें एक बार और प्रैक्टिस करनी है आपको इसमें इन्वेंट्री फाइल की। एनसिबल कॉन्फ़िगरेशन फाइल बनानी है, इन्वेंट्री फाइल बनानी है। तो कह रहे कि सीडी करके पहले रिव्यू के अंदर जाओ, इसके अंदर जाने के बाद आपको क्या करना है, एक इन्वेंट्री नाम से फाइल बनानी है। तो चलिए एक इन्वेंट्री नाम से हम क्या करते हैं, एक फाइल बना लेते हैं। तो हमने यहाँ पे क्या किया, विम करके इन्वेंट्री नाम से फाइल बना ली, बन गई फाइल आपकी। और इस तरह से आपको ये सर्वर बी मशीन की एंट्री, सर्वर डी मशीन की एंट्री और सर्वर सी मशीन की एंट्री करनी है आपको। इस पे आपको सर्वर डिजाइन करना है। ये आपके एफटीपी क्लाइंट होंगे, मतलब दो मशीन को सर्वर बनाना है और एक मशीन को क्लाइंट बनाना है। ये हमारा सिनेरियो है इसमें। तो यहाँ से इसको पूरा कॉपी करिए और इसके अंदर प्लेस कर दीजिए। तो हमारे पास यहाँ पर ये सारी चीज़ें आपको दिख रही हैं। एक हमारे पास सर्वर है, एक हमारे पास क्लाइंट है। तो ये हमारे पास सर्वर हो गया दो और एक हमारे पास क्लाइंट हो गया। देन क्या कर दीजिए, इसको आप सेव कर दीजिए। पहला टास्क कंप्लीट हो गया आपका कि हमने इन्वेंट्री फाइल बनाना देखा, ये पूरा हो गया। दूसरा काम क्या करना है, create the Ansible configuration file. आपको एक एनसिबल की कॉन्फ़िगरेशन फाइल बनानी है। होम के अंदर जाइए, स्टूडेंट में जाइए, यहाँ पे जाने के बाद एक कॉन्फ़िगरेशन फाइल बना दीजिए। और कॉन्फ़िगरेशन फाइल में लिखना क्या है आपको, देखो हमारे पास इन्वेंट्री फाइल बन गई, अब दूसरा कॉन्फ़िगरेशन फाइल बनानी है हमें, ठीक है। और कॉन्फ़िगरेशन फाइल में लिखना क्या है, ये सारी चीज आपको इसमें लिखनी है। तो यहाँ से इसको मैं कॉपी कर लेता हूँ और यहाँ पर तो सबसे पहले इन्होंने डिफॉल्ट सेक्शन डिफाइन किया यहाँ पर, ठीक है। रिमोट यूजर क्या है, डेवऑप्स यूजर है। इनमें देखिए इन्वेंट्री फाइल की आपको एंट्री बतानी है। प्रिविलेज सेक्शन भी इसमें क्या करना है, डिफाइन करना है कि मैं जब मुझे प्रिविलेज लेना है कोई काम करने के लिए तो बिकम यूजर क्या बन जाए, रूट। <clears throat> कोई भी टास्क आपको प्रिविलेज लेकर के रूट के थ्रू परफॉर्म करना है और सूडो कमांड के थ्रू परफॉर्म करना है। बिकम यस कर दो, become user, become method, become yes, method sudo, user root, बस इतना काम करके देन इसको सेव कर दो। ये पूरा काम हो गया। अब एक क्या करना है, क्रिएट अ प्लेबुक, एक प्लेबुक बनाइए आप पहले, किस नाम से, पहले क्लाइंट वाली प्लेबुक बनाइए आप। और क्लाइंट वाली प्लेबुक में कंटेनिंग अ प्ले, एक प्ले लिखना है आपको, दैट टारगेट होस्ट, किस मशीन पे चलाना है, इस क्लाइंट के लिए बनी है ये, तो क्लाइंट मशीन के लिए प्लेबुक। तो क्लाइंट पे कुछ पैकेज इंस्टॉल करने होंगे, light weight light file transfer protocol का, तो ये इंस्टॉल करना है आपको यहाँ पर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे क्या करिए, एफटीपी क्लाइंट करके आपको क्या करना है, एक फाइल बनानी है, प्लेबुक वाली फाइल विम करके यहाँ पे इसमें लिख दीजिए। और क्या क्या लिखना है आपको, ये पूरा कंसेप्ट यहाँ से उठाइए या कॉपी कर दीजिए। <clears throat> अब इसको थोड़ा सेट कर लेते हैं। अब किसी को आवाज़ या कुछ कोई दिक्कत तो पूछ, पूछ लेना बीच में, आप लोग पूछते रहिए अब, ठीक है, ठीक है, सही है यहाँ तक इंडेंटेशन। अनुराग कल क्यों नहीं आए तुम? हाँ जी अनुराग बताओ बेटा, कल क्यों नहीं आए थे?
सर वो थोड़ा बाहर जाना पड़ा जरा उस टाइम पे।
होस्ट, अच्छा चलो कोई दिक्कत नहीं, कोई नहीं, कोई नहीं, मैंने मैंने हो सकता है कुछ रीजन तो नहीं है।
थोड़ा पेंटर कुछ काम से।
नेम हो गया, होस्ट हो गया, एफटीपी क्लाइंट टास्क आपका होगा, लेटेस्ट वर्जन इंस्टॉल करना है, या मॉड्यूल का यूज करो, लेटेस्ट पैकेज का इंस्टॉल कर दो, इतना लिख दिया, कह रहे कि बस इतना ही काम करना है, इसमें सेव कर दो बस इसको।
नहीं।
चलो ठीक है, एक प्लेबुक बन गई हमारे यहाँ पर पैकेज को इंस्टॉल करने वाली। दूसरा काम क्या करना है आपको इसमें, कह रहे कि place the provided VSFTPD configuration on file, very secure file transfer protocol daemon, ये इसकी फुल फॉर्म होती है वीएसएफटीपीडी की। ये सर्वर का पैकेज होता है आपका, इसकी एक जिंजा टेम्पलेट फाइल बनानी है आपको। किस फोल्डर के अंदर? टेम्पलेट डायरेक्टरी के अंदर। देखो मेरे पास अभी कोई टेम्पलेट नाम की डायरेक्टरी नहीं है यहाँ पर, समझ गया ना? तो पहले क्या करना है, एक टेम्पलेट नाम की डायरेक्टरी बनानी है। ये चीजें बस आपको प्लेस करनी है, क्योंकि वो हमारा एनसिबल अपने आप समझ जाएगा टेम्पलेट कहाँ से लेना है, इसमें जाएगा और ऑटोमेटिकली आपका इस पर्टिकुलर जिंजा टेम्पलेट वाली फाइल को उठा लेगा। <clears throat> So create a template sub directory. So I will create this particular directory first, then this will be created. Check, now it's created. अब आपको क्या करना है, ये पूरा आपका क्रिएट हो गया है यहाँ पर। So move this particular configuration file, it's a Jinja template file, to newly created template subdirectory. So use this particular command to move this particular Jinja template file in this particular location. So this will be moved from current to templates. So this will be moved. Now check. Now check template file. Now this particular file containing this particular template directory, because when we run Ansible command, it will automatically detect this particular configuration file when we want to install anything. So what content in this particular? So just check this, what we have in this particular file. All the configuration related information regarding to VSFTPD, it have all the information. <clears throat> This uses this particular Ansible underscore managed. This is the port number of this particular. So these all settings you can download from the internet also by using the role structure. This is the same, just like the role structure that we have discussed already with you. So this is the script, anonymous user. If you have knowledge regarding the VSFTPD servers, so you can better understand this, what written in this. So this is the port number that is to be defined in this. So it will change the port number. This uses not 20 port, it uses this particular port in a LAN. So it have changed. देखिए आपको क्या करना है यहाँ पर, ये सारा सब कुछ आपने मूव कर दिया और ये बता रहा है। मूव करने के बाद आपको देखो यहाँ पे देखोगे तो आपको दिख जाएगा कुछ वेरिएबल डिफाइन करने हैं आपको। वेरिएबल अलग से डिफाइन कर दीजिए vars dot Y M L के अंदर। चलिए ठीक है, कह रहा है कि वेर्स डायरेक्टरी के अंदर तो आप एक वेयर नाम की डायरेक्टरी पहले क्या करोगे, क्रिएट करोगे, उसमें सारी चीजें मूव कर दोगे आगे चल के। देखिए सारी चीजें ये बता रहा है कि इस तरह से आपको सारी चीजें लिखनी है इसमें। <clears throat> तो देखिए अभी हम बिल्कुल शुरू से देखते हैं, ये हमने कर दिया, देखो यहाँ से देखो ये मूव हो गया आपके यहाँ पर। तो अब देखिए place the provided defaults hyphen template dot Y M L नाम से एक फाइल ये जो आपका देखिए दिख रहा है यहाँ पर, देखिए ये डिफॉल्ट्स करके दिख रहा है आपका, ये कैट करके देखो इसमें है क्या एक्चुअल में पूरा सब कुछ लिखा हुआ है। ये सारे वेरिएबल्स लिखे हैं देखो इसमें दिख रहा है आपको सारे वेरिएबल्स, यहाँ सब वेरिएबल डिफाइन कर रखे हैं। ये ट्रू हो जाएगा, ये ट्रू हो जाएगा, ये ट्रू कर देगा, इसे फॉल्स कर देगा, ये कंटेंट, ये सब कुछ डिफाइन कर रखा है इन्होंने। These all things have to be defined here. So this is the value of this, so these are the variable name, these are the variables. ये इसकी वैल्यू है देखो यहाँ पे ट्रू, यहाँ पे ट्रू है, ये ट्रू है, ये ट्रू है, ये इसकी वैल्यू यहाँ पे देखो रूट, ये सब लिखा हुआ है। तो बता रहा है place the provided VSFTPD configuration file. <clears throat> ये सब आपने यहाँ पे प्लेस कर दिया, टेम्पलेट बना करके ये सब प्लेस कर दिया। अब आपको ये वाला क्या करना है, प्लेस करना है आपका ये वाला पर्टिकुलर, किसमें करना है, वेयर डायरेक्टरी के अंदर। तो पहले क्या करो, इस डायरेक्टरी को पहले क्रिएट कर लो, पहले एलएस करो। मेरे पास इस नाम से भी कोई भी डायरेक्टरी नहीं, देखो मैंने क्रिएट कर दी, अब आ गई डायरेक्टरी। अभी इसमें क्या खाली है, ये वेरिएबल यहाँ प्लेस कर दो। कैसे प्लेस करोगे, जस्ट मूव कर दो आप इसको, default under hyphen template dot Y M L करके। अब आप एलएस करके देखो, एक मिनट कुछ गलत कर दिया हमने क्या, अच्छा यहाँ पे हमने ये नहीं लिखा, बताया नहीं कि कहाँ पे प्लेस करना है। देखो ये यहाँ पे लिखा हुआ था, <clears throat> इसको यहाँ प्लेस करना है, प्लेस हो गया। अब एलएस करके वेयर करो, सब कुछ कहाँ गया, सारे वेरिएबल्स यहाँ प्लेस हो गए। तो इसको मैनेज किया गया बस कि हम इसी तरह से काम करते हैं। तो ये सारे वेरिएबल्स, और क्या करना है इसके बाद आपको create a var YML variable. तो आपको कुछ वेरिएबल ऑटोमेटिकली कुछ डिफाइन भी करने हैं। कहां पर डिफाइन करने हैं, वेयर्स डायरेक्टरी के अंदर। तो आपको कहां जाना है, इसके अंदर जाना है। कैसे, विम करके आप इसके अंदर जाइए और ये सब वेरिएबल यहाँ पे प्लेस कर दीजिए। चलिए एल एस वेयर्स के अंदर जाओ, अब एक फाइल बनी हुई है, इसके अंदर एक फाइल और बनानी है आपको, तो विम कर लीजिए इसमें। तो वेयर्स के अंदर आपका नाम क्या रखना है इसका, वेयर्स डॉट वाई एम एल, और वेयर्स के अंदर बनाना है आपको ये फाइल <clears throat> बन गई। इसमें ये वैल्यू प्लेस कर दीजिए। जब मुझे ये लिखा होगा इसके अंदर, तो ये V S F T P D service के लिए ये लिखा हुआ है, कॉन्फ़िगरेशन फाइल के लिए इसकी कॉन्फ़िगरेशन फाइल ये होती है ईटीसी के अंदर very secure file transfer protocol daemon, और ये आपके इसकी कॉन्फ़िगरेशन फाइल है। तो इस पूरे वेरिएबल को यहाँ से कॉपी करो, यहाँ पे प्लेस कर दो, ये प्लेस हो गया।
ठीक है। अब क्या करना देखिए नेक्स्ट काम, use the previously created Jinja template and variable definition, create a second playbook. एक नई प्लेबुक बनानी है आपको। तो अब तक ये को इतना काम हो गया। अब एक प्लेबुक बनाई किस नाम से, Ansible hyphen V S F T P D करके एक प्लेबुक बनाई है। और इसमें क्या कर दीजिए, सर्वर से रिलेटेड क्रिएट करने के कुछ डेफिनेशंस आपको डिफाइन करनी है। आ जाइए आप इस प्लेबुक के अंदर विम करके, और यहाँ पे क्या लिखना है आपको, पहला कंसेप्ट यहाँ से लिखना है आपको, ठीक है। ये आपने यहाँ पे डिफाइन कर दिया। अब यहाँ पे होस्ट की वैल्यू अभी यहाँ पे डिफाइन नहीं है। अच्छा होस्ट यहाँ पे अभी डिफाइन, अच्छा नीचे लिखा हुआ होस्ट एफटीपी सर्वर्स करके ऐसे डिफाइन किया इन्होंने। <clears throat> तो यहाँ से आई प्रेस करते हैं, इसमें हम नेम, ठीक है, वेरिएबल डिफाइन कर रखे इसमें, इन वेरिएबल की वैल्यू दी हुई है यहाँ पर, एक वेरिएबल फाइल यहाँ रखी हुई है। देखिए अभी मैंने दो बनाई थी, एक डिफॉल्ट करके पहले से थी और एक वेरिएबल फाइल हमने बनाई थी खुद की, तो ये दोनों को यहाँ पे प्लेस कर दिया। देन ये सब टास्क है, ये सारे टास्क डिफाइन कर रखे हैं, ये सब टास्क है। तो बस मुझे क्या करना है, टास्क को बस कॉपी करना है और इनको एडजस्ट करना है। क्या करना है, इनको कॉपी करके जस्ट एडजस्ट करना है इसको। तो इनको कॉपी कर लीजिए, कितना है इसके अंदर, चलो एक एक करके कॉपी करते हैं। ये सब आपको समझ में भी नहीं आएगा एक साथ। एक एक करके मैं क्या करता हूँ, इनको कॉपी करता हूँ इनको मैं, ठीक है ना। तो सबसे पहले टास्क वाला ये वाला क्लियर कर लेते हैं इसको हम। तो मैंने यहाँ से इसको लिया, कॉपी किया। तो पहला क्या करना है आपको, टास्क डिफाइन करना है। तो टास्क किसके सीरीज में आएगा, इसके सीरीज में आएगा, ठीक है। तो ये हमारा टास्क हो जाएगा। कौन कौन सा टास्क है, पहला टास्क इसका ये है, यहाँ पे टास्क डिफाइन हो गया। यम मॉड्यूल का यूज करो, यम मॉड्यूल का यूज करके ये यम इसका नाम है इसका, और इसका स्टेट क्या रहेगा, ये स्टेट रहेगा, ठीक है। ये पहला काम हो गया। दूसरा टास्क क्या रहेगा हमारा इसमें, ये वाला दूसरा टास्क रहेगा इसमें। तो दूसरा टास्क यहाँ पे इसका इंडेंटेशन ठीक है, दूसरा टास्क ये रहेगा। सर्विस मॉड्यूल का यूज करिए, नेम सर्विस का ये रहेगा, स्टेट इसका स्टार्टेड रहेगा और इनेबल्ड क्या रहेगा, ट्रू रहेगा, ठीक है। तीसरा टास्क आपको डिफाइन करना है, ये दो टास्क हो गए हमारे। तीसरा जो टास्क होगा ठीक है। तीसरा टास्क क्या लेना है आपको? आपका पहला टास्क हो गया, दूसरा टास्क सर्विस को स्टार्ट करना है, यहाँ पर पैकेज इंस्टॉल करना है, दूसरा सर्विस को स्टार्ट कर देना है। तीसरा क्या करना है, कॉन्फ़िगरेशन फाइल आपको कॉपी करनी है। ये जिंजा टेम्पलेट का यूज करके इस पर्टिकुलर फाइल को क्या करना है, बस आपको जस्ट कॉपी करना है। So this is your third task, ये तीसरा टास्क है, इसका इंडेंटेशन मैचिंग कर रहा है आपका, सेम है, ठीक है। तो Jinja template, use this particular template and, uh, <clears throat> just this is my source and this is my destination. So this is my destination and this is the owner, this is the group owner, this one, and this is the mode. It means it's a permission. This is the SELinux permission and this is the notifier. तो आपने इसमें एक नोटिफायर लगा रखा है, बट नोटिफायर हमेशा टास्क के ऑर्डर में होता है, यहाँ पे आना चाहिए। तो एक वैल्यू उसके पीछे कर दो, अब सही है, सही है। तो ये इसके ऑर्डर में आ गया, मतलब टेम्पलेट के ऑर्डर में। टेम्पलेट का यूज करेगा तो नोटिफाई करेगा इसको, किस नाम से नोटिफाई करेगा, रिस्टार्ट VSFTPD करेगा। जो नेम यहाँ पर होगा वही नेम किसमें डिफाइन होगा, आपका हैंडलर में डिफाइन होगा। तो नोटिफाई लगा दिया आपने। फायरवॉल की सेटिंग और कर दो इसकी, ये फायरवॉल की सेटिंग, चलो दोनों को हम कॉपी कर लेते हैं एक साथ। ये फायरवॉल की पूरी सेटिंग है। <clears throat> तो नीचे आइए और आपको इसमें चेक करना है इंडेंटेशन, ठीक है, हाँ यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए इसको। तो ये आपको दो टास्क डिफाइन करने हैं इसमें। पहला आपको क्या करना है, यह मॉड्यूल का यूज़ करके पहले फायरवॉल का पैकेज इंस्टॉल करना है। फायरवॉल का पैकेज का नेम आप बता दो, उसमें स्टेट क्या करना है उसका। वैसे इंस्टॉल्ड होता है, अगर आपका सी एल आई मोड होगा तो वहाँ पे इंस्टॉल नहीं होगा ना, तो आपको ये भी इंस्टॉल करना पड़ेगा, ठीक है। सर्विस को क्या कर देना है आपको, इसे स्टार्ट कर देना है। इसका नेम क्या है, देखिए नेम बता दो, स्टेट कैसा होना चाहिए, स्टार्टेड होना चाहिए, इनेबल्ड कैसा होना चाहिए, ट्रू होना चाहिए। ट्रू लिखो, यस लिखो, एक ही बात है। इतना सारा टास्क हो गया आपका। अब अगला टास्क क्या डिफाइन करना है आपको इसमें, तो यहाँ से लिख लीजिए अगला टास्क हमारा क्या रहेगा। अगला टास्क यहीं पे लिखते हैं, ठीक है। <clears throat> अगला टास्क क्या है, पोर्ट ओपन करने हैं आपको। तो फायरवॉल के अंदर आपको अभी तो फायरवॉल में बस केवल सर्विस को ऐड किया है, स्टार्ट हो गई आपकी। फायरवॉल का पैकेज इंस्टॉल करो, इसको स्टार्ट कर दो। पोर्ट ऐड करने हैं आपको इसमें, तो ये पोर्ट ऐड कर दो। पोर्ट मैंने बताया था चेंज लिखा था उसमें, देखो 21 पोर्ट यूज होगा, बट 20,000 यूज किया है, 20,000, 20,000, 20, ये दो पोर्ट इन्होंने इसमें क्या किया, सीरीज में ऐड कर दिए हैं, क्योंकि ये दो, दोनों को इन्होंने कहीं ना कहीं यूज किया होगा। तो ये दो टास्क और डिफाइन कर दो यहाँ पर। तो हम आ जाते हैं यहाँ पर, दो टास्क और डिफाइन करते हैं। फायरवॉल डी मॉड्यूल का यूज करो, <clears throat> सर्विस, फायरवॉल डी के अंदर आपको सर्विस ऐड करनी है। परमानेंटली क्या कर देना है इसको, ट्रू कर देना है। स्टेट कैसा कर देना है इसका, इनेबल कर देना है। इमीडिएटली आपको यस करा देना है इसको, इमीडिएटली यहाँ पे यस हो जाएगा। उसके बाद आपको क्या करना है इसमें, ये चेक करो, हाँ इंडेंटेशन ठीक है हमारा। फायरवॉल के अंदर पोर्ट ऐड करना है आपको, तो फायरवॉल डी मॉड्यूल का यूज करिए, इसमें पोर्ट ऐड कर लीजिए और पोर्ट परमानेंटली ऐड करने है आपको इसमें। स्टेट क्या करना है आपको, इनेबल करना है आपको इसमें। इमीडिएट क्या करना है आपको इसमें, यस कर देना है। तो आपको क्या करना है, फायरवॉल के थ्रू सर्विस है एफटीपी परमानेंटली ऐड कर दो, स्टेटस क्या कर दो इसका ट्रू कर दो और ये पोर्ट नंबर ऐड कर दो। सीरीज में पोर्ट नंबर ऐड किए गए यहाँ पे देखिए। अब एक लास्ट बचा बस आपका हैंडलर डिफाइन कर दो, बस एक लास्ट हैंडलर हमेशा टास्क के ऑर्डर में आएँगे, टास्क वाली सीरीज के ऑर्डर में। तो देखिए आपको यहाँ पे क्या करना है, जस्ट एंटर कर दीजिए और टास्क आपका कहाँ पर होगा, किस ऑर्डर में है, उसी टास्क के ऑर्डर में मैं लेके आता हूँ। ये ऑर्डर है हमारा टास्क का ऑर्डर, इसी ऑर्डर में आपको हैंडलर डिफाइन करना है। जस्ट पेस्ट कर दीजिए आप इसको, ठीक है। तो पहला काम हैंडलर का नाम ये है, सर्विस आपका ये रहेगा, सर्विस मॉड्यूल का यूज करके सर्विस को रीस्टार्ट करना है आपका, और स्टेट कैसा होना चाहिए, रीस्टार्टेड, ये है। तो ये आपने हैंडलर डिफाइन कर दिया। हैंडलर का नाम क्या है, restart underscore V S F T P D. जो यहाँ पे आपने नोटिफायर में डिफाइन किया होगा वही नेम सेम यहाँ पे क्या करते हैं, डिफाइन करते हैं हैंडलर के अंदर, सेम नाम, service name V S F T P D, service को रिस्टार्ट कर लेगा। ये पूरा प्लेबुक आपका बन गया, देखिए बन गया। सेव कर दो आप इसको। Now save this particular playbook. Now what is the last step? So this is the third play. In this you should have to create this particular last playbook by using a site.yml name. So just create this particular, so just copy this one. In which location? Review playbook in this particular. So just copy this vim this one. Now place this particular value. So import this. So this is the final. Import playbook from this location, import playbook from this particular location. So this is a management, proper management of the task. <coughs> So in this we have uses the Jinja templating function also. So we create these two folders. So all the variables is stored in this location and all the Jinja template is stored in this location. And we have two playbooks. The first one is FTP client playbook. The second one is this one playbook. So it will automatically import So it will import this playbook also, and it will import this playbook also. So this is the final playbook. So now run the task. This first. All the playbooks will automatically run. So this is our final. So just check hyphen hyphen syntax hyphen check. So just check there is any error. No, there's no error. Just hyphen dry run. We can use hyphen hyphen check also, dry run. This will goes to this machine. It will perform all the tasks that we have defined. Now check, we have completed all the tasks. Now run this again. So this is the second exercise related to playbook, how to create the playbook and how to create FTP client and how to create FTP server, all the configuration used by the playbooks. Now check, you have completed this task properly or not. So just grade this one. Yes, I have completed all of these things one by one. So first we have created Ansible configuration file. These all tasks we have completed. Now see, this is my first task. Go to this location. It will perform all the tasks by using all the playbooks, by using Jinja template also. It will use this Jinja template and all the tasks will be performed. So this is the concept. So how to create a FTP server. <clears throat> So just this lab has been finished. So this is all about the FTP. So this is our last exercise of this particular chapter. So in this, we I will create a FTP service also, create a playbook regarding by using the role functionality, include role, and we also use the dynamic inventory file. So in this, two concept will be discussed. So this is creating roles using dynamic inventory file. So any doubt regarding these two exercise? Anurag, Gitu, Ravi, any doubt? Then I will start this last one.
Okay, so I will start. So these three tasks that should be performed in this particular whole exercise. So use this. So I will start from the solution. So this is, so start this lab. So it will create some pre-requirements, download some playbooks, py. This is my dynamic inventory file. So this is the template, variables, site, all the things will be downloaded. Now do cd. Now check. So I will use this review roles. So in this review role structure will be used. See, <clears throat> this is my Ansible file, this is my VSFTPD file, this is my dynamic inventory file. Inventory site where. चलिए इसमें मैं क्या-क्या परफॉर्म करना है एक बार मैं देख लेता हूँ, इसमें क्या-क्या चीज़ें हैं। ओके, इसमें देखिए बहुत सारी चीज़ यूज़ की गई है। इसमें पूरा रोल स्ट्रक्चर भी आ गया आपका, ठीक है। इसमें आपको समझ में आ जाएगा रोल स्ट्रक्चर होता क्या है। अच्छी एक्सरसाइज है ये, ठीक है। देखिए <clears throat> देखिए ये हमने परफॉर्म कर दिया, तो इसने देखिए पूरा का पूरा एक स्ट्रक्चर बना दिया। और यहाँ पे आपके देखिए कई सारी प्लेबुक है कि अब आपको प्लेबुक बनाने की जरूरत नहीं है, आपको मैं सब कुछ आपको बना के दे रहा हूँ, बस आपको एक रोल स्ट्रक्चर का यूज करके सारी चीजों को यूज कर लेना है। अब आपको कैसे यूज करोगे देखते चलिए। कह रहे कि सीडी करके आप इसके अंदर जाइए, हम पहले से इसके अंदर हैं इस पर्टिकुलर लोकेशन के अंदर। अब आपको क्या करना है, जितनी भी सारी आपकी इन्वेंट्री फाइल है, एमबी करके इन्वेंट्री को क्या करना है आपका, इस नाम से क्या कर दो, टीएमपी के नाम से इसे मूव कर दो, मतलब इसको रीनेम कर देना है बस, और कुछ नहीं करना। इसको पहले इन्होंने रीनेम किया, देखो इन्वेंट्री दिख रहा है आपको यहाँ पर, ये इन्वेंट्री फाइल है क्या इसमें, देखो पहले इन्वेंट्री फाइल के अंदर इसको रीनेम किया गया है, एक एफटीपी सर्वर जो पहले सेम था वही सेम चीज यहाँ पर है सर्वर करके, तो इसको पहले रीनेम किया इन्होंने, ठीक है। रीनेम क्यों किया, क्योंकि इसी नाम से इनको एक डायरेक्टरी बनानी है इसमें, क्योंकि इसी नाम से फिर डायरेक्टरी इसके लोकेशन के अंदर बनेगी नहीं।
ठीक है। अब इन्होंने क्या किया, देखिए एक इन्वेंट्री नाम से डायरेक्टरी, क्योंकि मेरे पास दो इन्वेंट्री फाइल है, एक स्टैटिक इन्वेंट्री है और एक डायनेमिक इन्वेंट्री है, दोनों को मैं इस पर्टिकुलर फोल्डर में प्लेस कर दूंगा। अगर मैं, मेरे पास नेटवर्क में कई सारी डायरेक्टरीज है, इन्वेंट्री फाइल है, <clears throat> तो उनको एक डायरेक्टरी के अंदर प्लेस कर दीजिए। देखो इन्होंने फिर क्या किया, इस पर्टिकुलर को फिर रीनेम किया इन्होंने, किस नाम से, इन्वेंट्री के नाम से, दिख रहा है आपको यहाँ पे। फिर उन्होंने उसी नाम से फिर उसको प्लेस कर दिया, इन्वेंट्री नाम से डायरेक्टरी है या इन्वेंट्री नाम से स्टैटिक आपकी इन्वेंट्री फाइल है। तो पहले एक फोल्डर बनाइए आप इस नाम से, तो देखिए आपका फोल्डर बन जाएगा। <clears throat> चेक करो, फोल्डर बन गया। अभी एलएस करो, इसमें बिल्कुल खाली है ये, दिख रहा है। अब ये क्या कर दो, इसको मूव कर दो, इस जो आप अभी आपने क्रिएट किया था ना, तो यहाँ से लो, इसको क्या कर दो, रीनेम कर दो। और रीनेम किस नाम से करना है यहाँ पे आपको, इस नाम से। एलएस इन्वेंट्री करो, इसमें एक इन्वेंट्री फाइल आ गई आपकी, है क्या इसमें इन्वेंट्री फाइल में, चेक करो पहले आप। सेम वो वही चीज है जो हमने पहले चेक किया था, यहाँ प्लेस हो गया सब कुछ। अब दूसरा काम क्या करना है, इस पर परमिशन दे देनी है आपको, किस पर, ये आपकी पाइथन वाली, ये क्या है, डायनेमिक इन्वेंट्री फाइल है आपका। ये कैसी फाइल है आपकी, पाइथन स्क्रिप्ट लिखी हुई है, पाइथन स्क्रिप्ट में ये डायनेमिक इन्वेंट्री फाइल है आपका। चेक करो इसमें क्या लिखा है एक्चुअल में। तो ये मेरे पास एक डायनेमिक इन्वेंट्री फाइल है, देखो इसमें क्या लिखा हुआ है। <clears throat> इसमें होस्ट एक एफटीपी क्लाइंट करके ग्रुप लिखा है, एक एफटीपी क्लाइंट करके ग्रुप लिखा हुआ आपका, और नीचे आइए इसमें और क्या क्या लिखा है आपका, सर्वर करके इसमें बी मशीन की एंट्री है, इस मशीन की एंट्री है, क्लाइंट मशीन, नहीं, ये नहीं, ये नहीं, ये नहीं, कहाँ से मैंने इसको किया है, ये रहा, यहाँ से स्टार्ट है। ये देखो पाइथन स्क्रिप्ट है, पाइथन के थ्रू ये स्क्रिप्ट क्या होगी, ये डायनेमिक इन्वेंट्री फाइल है जो पाइथन स्क्रिप्ट में लिखी गई है। फ्रॉम ये सब लिखा हुआ है, सिस जेसन, एक क्लाइंट क्लाइंट क्लाइंट, और यहाँ पे कुछ आगे भी लिखा होगा सर्वर से रिलेटेड, ये क्लाइंट लिखा है, सर्वर की एंट्री किधर कर रखी इन्होंने, अच्छा केवल क्लाइंट की एंट्री यहाँ कर रखी है, चलो ठीक है। होस्ट करके अपेंड करेगा, ठीक है, जो भी है। अब जिसे पता होगा कि पाइथन में स्क्रिप्ट कैसे लिखते हैं वो इसको पूरा रीड कर पाएगा, ठीक है। <clears throat> अब देखो इसको परमिशन देनी बस आपको यहाँ पर, तो इसको परमिशन दे दीजिए, एल एल करके देखिए परमिशन मिल चुकी है इसको, एग्जीक्यूट की परमिशन मिल गई है। अब इसको आप एग्जीक्यूट कर सकते हो। अब इसको मूव कर दो, मैंने बताया था आपका सारी स्क्रिप्ट को, जितनी भी आपके पास जो इन्वेंट्री फाइल है, तो इस स्क्रिप्ट को क्या कर दोगे आप, मूव कर कहाँ रख दोगे, इस पर्टिकुलर फोल्डर में रख दोगे आप। तो देखिए मैं यहाँ से मूव किया इस पाइथन की स्क्रिप्ट को, एक इन्वेंट्री फाइल है आपकी है, इसको इन्वेंट्री फोल्डर में मूव कर दो, ठीक है। अब एल एस करो, इन्वेंट्री के अंदर जाके देखो दो इन्वेंट्री, ये आपकी स्टैटिक इन्वेंट्री आ गई और ये आपकी डायनेमिक इन्वेंट्री फाइल है आपका।
Configure inventory directory as the source of inventory file from the project. क्या है कि जो प्रोजेक्ट हम रन करने जा रहे हैं उससे रिलेटेड इन्वेंट्री फाइल आपकी तैयार हो गई है, आपका पूरा सोर्स रेडी हो गया आपका। कह रहा कि आप एक काम करो, एक काम क्या करना है आपको, इसमें जो डायनेमिक इन्वेंट्री फाइल उसमें डिफॉल्ट सेक्शन में देखो इस तरह की एंट्री पड़ी हुई है, ये फोल्डर का नाम लिखा है इसमें, ये कोई फाइल नहीं है, फोल्डर से वो क्या करेगा ऑटोमेटिकली कैप्चर कर लेगा। तो देखो मैं आपको दिखाता हूँ ansible dot C F G में यही लिखा है आपका डिफॉल्ट सेक्शन के अंदर भी यूजर का नाम है। इसमें आपको क्या करना है, ये एंट्री आपको इसमें प्लेस कर देनी है, ये वाली एंट्री। तो अभी इसमें एंट्री लिखी नहीं है, ये एंट्री आपको प्लेस करनी है। तो इसमें जाइए आप और विम करिए आप इसको <clears throat> और यहाँ पे एंट्री प्लेस कर दीजिए इस जगह पर, शिफ्ट इंसर्ट, बस यहाँ से बिकम ट्रू है, मेथड सूडो है, यूजर आपका ये है, आस्क पासवर्ड फॉल्स है, बिकम आस्क पासवर्ड, ठीक है, ये पूरा कंप्लीट हो गया। अब आपको कह रहा है कि एंसिबल करके लिस्ट करके देखो, आप चेक करो कि ये सारी एंट्री आपकी वहां से डायनेमिक इन्वेंट्री से लिस्ट हो पा रही है। So use this particular command Ansible Ansible inventory hyphen hyphen list host. तो इस कमांड का आप यूज करिए इन्वेंट्री को चेक करने के लिए कि आपकी जो इन्वेंट्री है वो सही काम कर रही है। देखो आपका दिख रहा है आपका यहाँ पे, ये देखो आपका दिख रहा है आपका, ये किस फॉर्मेट में आपका है, जेसन फॉर्मेट में आपको शो कर रहा है आपका कि होस्ट वेयर करके इसमें server A, server B, server C, server D आपके लिखे हुए हैं। ऑल के अंदर आपको चिल्ड्रन, चिल्ड्रन में एफटीपी क्लाइंट, सर्वर, अनग्रुप सब दिखा रहा है। क्लाइंट के अंदर होस्ट मशीन है, मेरे पास दो क्लाइंट हैं। सर्वर कहाँ बनाने हैं आपको, ये दो मशीन को इन्होंने सर्वर बनाया है, दो मशीन को यहाँ पे इन्होंने क्लाइंट के लिए इन्होंने लिया है इसमें। तो पूरा का पूरा आपका एंसिबल स्ट्रक्चर दिख गया आपका यहाँ पे जेसन फॉर्मेट में। तो ये किस फॉर्मेट में आपका, जेसन फॉर्मेट में आपका। तो ये पूरा का पूरा जेसन फॉर्मेट यहाँ पे आपको दिखेगा। कन्वर्ट एंसिबल हाइपन जी आपकी जो वाईएमएल फाइल है रोल स्ट्रक्चर के रूप में से क्या करना है, कन्वर्ट करना है। मतलब इस नाम से एक आपको रोल स्ट्रक्चर डिफाइन करना है इस नाम से। तो convert Ansible hyphen V S F T P D dot Y M L playbook to the role Ansible hyphen V S F T P D. तो एक रोल नाम से पहले क्या बनाओ, एक फोल्डर बनाइए आप इसमें। तो create a role sub directory. अभी मेरे पास देखो यहाँ पर रोल नाम से कोई सब डायरेक्टरी नहीं है, यहाँ पर केवल इन्वेंट्री आपका डायरेक्टरी है। तो इस नाम से क्या करिए, एक डायरेक्टरी बना लीजिए आप, इसमें बन गया डायरेक्टरी। अब रोल के अंदर सब कुछ, ये सारी चीजें हम जो रखेंगे सब इसके अंदर रखेंगे। अब अब इतना कर लिया आपने, क्या कि सीडी करके इसके अंदर जाओ और Ansible hyphen V S F T P D करके इनिशियलाइज करके इसे यूज करना है। तो इस नाम से क्या करो, एक रोल स्ट्रक्चर क्रिएट कर दो इसमें। तो पहले आप इसमें जाइए और एक रोल स्ट्रक्चर पहले क्रिएट कर लीजिए और सारी चीजों को फिर वहां पे हम प्लेस कर देंगे।
तो एनसिबल कमांड है, एनसिबल गैलेक्सी करके, तो यहाँ पे कमांड इनिशियलाइज करना है आपको इस नाम से, जो भी नाम रखोगे वो अपने जो हमारा टास्क है उसके अकॉर्डिंग रखोगे। तो देखिए एल एस करो, इसमें कुछ नहीं, खाली अभी है, ठीक है ना, सारे के सारे चीजें खाली, ये भी खाली फोल्डर है, ये सब खाली फोल्डर बन जाएंगे आपके। एक रोल स्ट्रक्चर आपका डिफाइन हो गया इस नाम से। तो मैं देखो टेम्पलेट फाइल की क्या करूंगा, देखो मेरे पास ये सारी चीज रखी है, टेम्पलेट फाइल में यहाँ प्लेस कर दूंगा, सारे टास्क यहाँ प्लेस कर दूंगा, वेरिएबल यहाँ प्लेस कर दूंगा, टास्क यहाँ रख दूंगा, मेटा यहाँ रख दूंगा, हैंडलर यहाँ रख दूंगा, फाइल्स यहाँ रख दूंगा। डिफॉल्ट में भी हम वेरिएबल्स की एंट्री करते हैं। ये सबको यहाँ पे बस आपको प्लेस कर देना है बस आपका। इसलिए उन्होंने एक रोल स्ट्रक्चर क्रिएट करके आपको बताया, कह रहे हैं सीडी डॉट डॉट के बाहर आ जाओ। अब आपको इसमें काम नहीं करना, सीडी डॉट डॉट करके बाहर आ जाओ। ये हमारा जब भी हमारा जो मेन प्लेबुक होगी आपकी, वो इस रोल को पढ़ेगी, इस रोल में जो भी मिलेगा, जिस जिस लोकेशन में मिलेगा उसको पढ़ता जाएगा वो और उसको रन करता जाएगा। अब देखो ट्री करके रोल में देखो क्या बता रहा है कि आप इसको देखो है क्या इसमें, ये सब कुछ आपको रोल स्ट्रक्चर पूरा क्रिएट हो गया किसका, एफटीपी के लिए। नाम कुछ भी रखो उससे कोई दिक्कत नहीं, एनसिबल हाइफन वीएसएफटीपीडी बन गया आपका। कह रहे कि सारी चीज रिप्लेस कर दो रोल्स में, ठीक है। अब आपका रोल्स के अंदर एनसिबल हाइफन वीएसएफटीपी के अंदर डिफॉल्ट्स के अंदर मेन डॉट वाईएमएल के अंदर, तो इस पर्टिकुलर टेम्पलेट, ये आपका जो जिंजा टेम्पलेट है, default template dot YML file को मूव कर दो। है क्या इसमें, पहले देखते हैं हम डिफॉल्ट टेम्पलेट के अंदर क्या पड़ा है। देखिए ये सारी चीजें, जितने सारे जो हमारे वेरिएबल डिफाइंड हैं आपके, वो सब यहाँ पड़े हुए हैं। तो ये सब कुछ आपको मूव करके कहाँ रख देना है, डिफॉल्ट में। मैंने बताया डिफॉल्ट में भी हम वेरिएबल रख सकते हैं। तो कुछ उन्होंने वेरिएबल कहाँ प्लेस कर दिए हैं, इस डिफॉल्ट के अंदर main dot YML file में। ये बाय डिफॉल्ट फाइल, फाइल क्या होती है, खाली होती है आपकी। तो इसको मूव करो यहाँ से, यहाँ से इस पर्टिकुलर को, ठीक है, यहाँ से मैंने कमांड यूज की। कहाँ मूव करना है इसको, रोल नाम का जो डायरेक्टरी है उसके अंदर इस नाम से एक डायरेक्टरी होगा, इसमें डिफॉल्ट नाम का क्या होगा, डायरेक्टरी होगा, ये आपका YML है, मेन डॉट YML। यहाँ पे इसको प्लेस कर दो। अब आपने इसे प्लेस कर दिया, मैं आपको दिखाता हूँ कि इसमें सारी चीज यहाँ पे आ गई होगी। कैट करके देखो <clears throat> सब कुछ यहाँ पे प्लेस हो गया। कहाँ पे प्लेस हो गया, यहाँ पर। तो जस्ट प्लेस दिस, प्लेस कर दिया हमने यहाँ पर, ठीक है, बहुत अच्छे। रिप्लेस करो रोल के अंदर, एनसिबल के अंदर, वेयर के इसके अंदर। तो हमारे पास जो वेरिएबल पड़े हुए हैं वो सारे वेरिएबल कहाँ प्लेस कर दो, इस particular main dot YML file में। वेयर्स नाम की एक डायरेक्टरी होगी, यहाँ प्लेस कर दो। चलो इसको भी प्लेस कर देते हैं।
बट अभी चेक कर लो कि इसमें वेरिएबल में है क्या एक्चुअल में। कैट करके देखना वेर्स में क्या लिखा हुआ है, देखिए वेर्स में वही लिखा है जो हमने लास्ट टाइम लिखा था ना, ये सब अपने आप इन्होंने लिख के दे दिया सारी चीजें। वही सारी चीजों को हम किससे कर रहे हैं, रोल स्ट्रक्चर से कर रहे हैं। पहले वही चीज हमने इंडिविजुअली की थी, अब उसी को एक रोल स्ट्रक्चर में बाइंड करके सारी चीजों को यूज कर रहे हैं हम। तो क्या कर रहे हैं अभी हम, इस एमबी कमांड को यूज करिए। यहाँ से मैंने एमबी कमांड यूज की, <clears throat> कॉपी करिए आप इसको जस्ट, देन क्या करना है आपको, इसमें रोल के अंदर यहाँ पे प्लेस कर दीजिए इसको। तो आपने इसको यहाँ प्लेस कर दिया, देखिए थोड़ा सा इसको, अब ठीक है। अब आप चेक कर लो कि एक्चुअल में ये प्लेस हुआ कि नहीं हुआ। एक बार कैट करके देखो इसको, सब कुछ आ गया आपका यहाँ पर, बहुत अच्छे, ये भी काम हो गया हमारा। तो 3.5 तक आ गया, हम 3.6 पे आते हैं। जो टेम्पलेट पड़ा है ना आपका टेम्पलेट, उसे यहाँ प्लेस कर दो। तो टेम्पलेट में लिखा के एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। टेम्पलेट कहाँ है हमारा, अ, ये रहा जिंजा टेम्पलेट फाइल है आपकी, इसमें तो बहुत कुछ लिखा दिया, दिख रहा है आपका पूरा सेम वो लिखा हुआ आपका। ये सब प्लेस कर देना आपको यहाँ पर टेम्पलेट वाले फोल्डर में। तो एमबी करो, ठीक है, और इसको कहाँ प्लेस कर देना, रोल्स के अंदर टेम्पलेट के अंदर प्लेस कर देना आपको, उसी नाम से, नाम वही रखो, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे नाम चेंज नहीं किया गया। तो सारी की सारी चीजें यहाँ पे आपकी प्लेस हो गई हैं। कैट करके देख लो, सब कुछ प्लेस हो गया आपके यहाँ पर। चलो ये भी काम हो गया। देखो सारी चीजें आपकी प्लेस होती जा रही है, अब कम रह गया इसमें देखो आपका, पहले बहुत सारी चीजें थी, सब कुछ देखो इस रोल के अंदर हम प्लेस करते जा रहे हैं। चलिए <clears throat> तो अब आपको थोड़ा सा रोल स्ट्रक्चर और अच्छा समझ में आ जाएगा। कह रहा है कॉपी टास्क, जितने सारे टास्क हैं from Ansible hyphen V S F T P dot Y M L playbook to role के अंदर से प्लेस कर दो। किस वाले में, टास्क वाले में से प्लेस कर दो। The value of the source keyword from the template module will no longer needed to reference template sub directory. तो देखिए बता रहा है कि ये सारी चीज ऐसे प्लेस करनी है आपको इसमें। तो आपको क्या करना है, <clears throat> कौन सी वाली फाइल है, ये वाली फाइल है, इसको क्या करना है, रोल के अंदर इसमें प्लेस कर देना है। तो देखिए मैं क्या करता हूँ, विम करता हूँ, हम्म, कॉपी करना है इसमें, ठीक है, मेन डॉट वाई एम एल के अंदर कौन सी वाली फाइल है, एंसिबल हाइपन वी एस एफ टी वाली फाइल। ये सारी चीज आपको उसमें क्या करनी है, कॉपी करना है आपका, बट इसमें से सब कुछ कॉपी नहीं करना है। इसमें से क्या कॉपी करने के लिए कहा है इन्होंने, इसमें ये वाला सारा टास्क कॉपी करना है, ठीक है।
रोल्स, अच्छा हैंडलर इज यहाँ पे आपको डिफाइन करना। देखिए इसमें एक्चुअल में है क्या, मैं आपको बता देता हूँ। मैं इसको ना सेम टू सेम यहाँ पे प्लेस कर देता हूँ, यहाँ से कॉपी करके इसमें। तो देखिए <clears throat> तो मैं क्या करने वाला हूँ अभी, देखिए रोल्स के अंदर एक फाइल है आपका इस तरह का टास्क वाली फाइल मेन डॉट, तो विम करो और रोल्स के अंदर जाइए, ये फाइल है। इसके अंदर आपको क्या करना है, <clears throat> ये आपको इस तरह से फाइल मिलेगी। इसमें बस ये सारी चीजें आपको प्लेस कर देना, वहां से कॉपी कर लेना, प्लेस कर देना। मेरे पास यहाँ पे लिखी, मैं यहाँ से कॉपी पेस्ट कर देता हूँ। तो देखिए यहाँ से मैं कॉपी करता हूँ, बट अगर मैं वहीं पे कॉपी पेस्ट करूँगा तो सही रहेगा, क्योंकि ये सब मुझे लिखना पड़ेगा फिर। अच्छा चलो ठीक है, हो गया, सही हो गया, क्योंकि स्ट्रक्चर तो सेम ही है ना। नहीं अभी सेव नहीं हुआ, ऐसे नहीं, ऐसे तो इसका समाधान नहीं बन पाएगा। देखिए मैं क्या करता हूँ, सीपी कर देता हूँ कौन सी वाली फाइल को, ये वाली फाइल है, और इसको कहाँ पेस्ट करना है, रोल्स के अंदर। रोल्स के अंदर आपका क्या है, एनसिबल, एनसिबल के अंदर टास्क, और टास्क के अंदर मेन डॉट वाई एम एल। ठीक है, यहाँ पे मैंने इसको कॉपी कर दिया। <clears throat> अब मैं इसको ओपन कर लेता हूँ, जो भी इसमें चेंज होगा मैं यहाँ पे कर दूंगा सीधा सीधा। विम किया, ये सब आ गया आपका। अब देखिए मैं आपको इसमें दिखाता हूँ कि क्या क्या आपको इसमें चेंजेस देखने इसमें। तो देखिए पहला आपका देखिए सब कुछ ठीक है आपका यहाँ पर। और अच्छा केवल इसमें, अच्छा अच्छा इसमें इतनी सारी चीज़ें भी लिखी हुई थी इसमें। अच्छा चलो ऊपर वाला मुझे हटाना पड़ेगा, इसका मतलब ये सब मुझे हटाना पड़ेगा, होस्ट वाला पोर्शन सब, केवल आपको टास्क के टास्क प्ले करने, ठीक है। चलिए तो ये सब हम हटा देते हैं इसमें से, इसमें बहुत सारी चीज़ कॉपी हो गई है, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, इसमें हम आई प्रेस करते हैं और उसमें ये लिख देते हैं, इसमें तीन बार हाइपन, उसके बाद यहाँ पे लिखना है आपका यहाँ से कॉपी करके मैं यहाँ प्लेस कर देता हूँ, ठीक है। तो सारे आपको टास्क यहाँ लिखने हैं, नेम करके पहले यम वाला टास्क लिखना है और यहाँ से इस वाले को भी हमें इसमें हटाना है, ठीक है। तो टास्क यहाँ पे प्लेस हो जाएंगे आपके, जितने भी टास्क लिखे हुए हैं, ये टास्क यहाँ से कॉपी कर लेगा सबका, सबका इंडेंटेशन हमारा सेम ही है, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये तो मुझे बस इसमें चेक करते रहना है कि आपकी सारी चीज़ें ठीक है। ये वाला पैकेज प्रेजेंट है, ठीक है, और ट्रू यहाँ तक ठीक है, ये भी ठीक है हमारा यहाँ पर, अच्छा हाँ ठीक है, यहाँ तक हो गया। फायरवॉल की सेटिंग ठीक है, नोटिफायर इन्होंने लगाया हुआ है, सही है, फायरवॉल भी ठीक है। और आपको ये लास्ट कहाँ तक रखना है इसमें, केवल फायरवॉल डी तक रखना है इसमें, फायरवॉल डी। ये हैंडलर वाला यहाँ से हटा देना, ये भी हटा देना आपको यहाँ से। तो देखिए यहाँ पे बस जस्ट लाइक यहाँ तक किया गया, इसके बाद इसको हटा दो, तो इसको मैंने हटा दिया यहाँ से, ठीक है। अब ये सारा का सारा सेम हो गया आपका। देखिए कहाँ तक, देखो दोबारा से मैच करते हैं इसको हम। पहला टास्क क्या है आपका, ईएम के थ्रू पैकेज डालना। दूसरा टास्क क्या है, सर्विस को स्टार्ट कर देना। तीसरा टास्क क्या है, टेम्पलेट वाला है, ठीक है। चौथा टास्क क्या है आपका, ईएम के थ्रू फायरवॉल डी की सर्विस को स्टार्ट करना। चौथा टास्क क्या है, ईएम के थ्रू फायरवॉल डी स्टार्ट करना। पांचवा टास्क क्या है आपका, इसको सर्विस को स्टार्ट कर देना, फायरवॉल को अलाउ करना एफटीपी के अंदर, और ये यहाँ पे इस तरह से है। तो पूरा का पूरा टास्क यहाँ पे देखिए आपका डिफाइन हो गया, ठीक है। ये पूरा टास्क आपके यहाँ पे क्या हो चुका है, डिफाइन हो चुका है। बस इतना काम करके इसको सेव कर दो। ये सारे टास्क हैं, तो टास्क को एक पर्टिकुलर फाइल में रख दिया इसको। इतना करने के बाद आपको क्या करना है, कह रहे हैं हैंडलर क्या करो, आप इस वाली फाइल में रख दो हैंडलर की कॉपी। तो मैं जस्ट इसको कॉपी कर लेता हूँ और हैंडलर में जाता हूँ, विम करके रोल्स में, रोल्स के अंदर ये रोल्स, इसके अंदर हैंडलर होगा, हैंडलर के अंदर एक फाइल होगी, ठीक है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करना है, सब कुछ कॉपी कर लेना है आपको, यहाँ से कॉपी करके इसको यहाँ प्लेस कर दो। तो चलो इसको तो हम थोड़ा सा टास्क है, ये यहाँ से क्या किया हमने, सर्विस है इसकी, और सर्विस को क्या करना है, स्टेट का रीस्टार्ट करना है। तो हैंडलर यहाँ पर डिफाइन कर दिया, हैंडलर यहाँ डिफाइन हो गया आपका।
तो ये कोई हैंडलर यहाँ पर डिफाइन हो गया। अब क्या कह रहा है कि update the content of role Ansible main dot के अंदर कुछ आपको ये डिफाइन करना है कि क्या किस पर्पज के लिए यूज करें। तो जितनी सारी जो ऑथर है, डिस्क्रिप्शन है, ये सब यहाँ पे आपको किस वाली फाइल में डिफाइन करने, मेटा वाली फाइल में डिफाइन करनी है। तो अपडेट द कंटेंट, तो आप इस वाली फाइल में आइए, विम करिए, रोल्स में जाइए, रोल्स के अंदर आपको कौन सी फाइल है, मेटा वाली एक फोल्डर है, इसके अंदर एक फाइल है मेन डॉट वाई एम एल, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ऑथर लिखा होगा, तो ऑथर का नाम आप क्या कर दो, चेंज कर दो। तो यहाँ से हमने ऑथर का नाम चेंज कर दिया, रेड हैट ट्रेनिंग पर्पज के लिए करना है इसे हम। तो जस्ट इसके अंदर आइए, ये इसकी पूरी इंफॉर्मेशन है। देखो ये रोल स्ट्रक्चर के अंदर इस तरह से हम बताते हैं कि भाई किसने इसका ऑथर कौन है, डिस्क्रिप्शन लिख दो यहाँ पे आप अपना। तो डिस्क्रिप्शन इन्होंने क्या लिखा, एग्जाम्पल रोल और फॉर ये पर्टिकुलर कोर्स का नाम है R H two ninety four. Role structure के थ्रू सारा काम हो रहा है, तो यहाँ पे अपना डिस्क्रिप्शन डाल दो। तो ये जस्ट इन्फॉर्मेशन के लिए होता है। कंपनी का नाम डाल दो यहाँ पे अपना, तो यहाँ पे कंपनी का नाम रेड हैट इनकॉर्पोरेशन है आपका, ये रेड हैट लिख दो यहाँ पर, <clears throat> इसको यहाँ पे हटा दीजिए और यहाँ पे ये प्लेस कर दीजिए। डिस्क्रिप्शन हो गया। लाइसेंस कौन सा, बी एस डी है आपका, तो एक लाइसेंस पे आइए और बी एस डी लिख दीजिए। तो देखिए यहाँ पे जी पी एल वाला लाइसेंस की जगह पे इन्होंने क्या यूज़ किया है, ये वाला जनरल पब्लिक लाइसेंस की जगह पे बी एस डी यूज़ किया है इन्होंने। तो यहाँ पे बी एस डी लिख दो आप, ये बी एस डी हो जाएगा, ठीक है। बस इतना कर दिया आपने मेटा के अंदर। अब कह रहे हैं कि रीडमी के अंदर थोड़ा चेंज कर लेना। रीडमी वाली फाइल में क्या होता है, modify this particular content so it provide the potential information regarding the role. After modification the file should certain the following entries. इसमें क्या क्या एंट्री रहेंगे इसको सेव कर दो। ये वाली फाइल भी हमने क्या कर दी, ये मेटा वाले वाली फाइल में डिफाइन कर दिया। ये किसमें, रीड मी वाली जो फाइल होती है, एमडी मेटा डेटा होता है इसके अंदर, मतलब एक डेटाबेस इंफॉर्मेशन, मेटा डेटा नहीं, मेटा डेटा अलग कंसेप्ट है, ठीक है। तो इस फाइल को ओपन कर लीजिए, विम करिए, रोल्स में जाइए और रोल्स में जाने के बाद कौन सा है आपका, और इसमें एम नहीं, एम नहीं है, इसमें कौन कौन सी है, ये वाली रीड मी वाली, तो इसको यहाँ पर लग <clears throat> ठीक है, ये आ गया, एंटर कर लीजिए इसको। अब इसमें करना क्या है आपका, एंसिबल, थोड़ा सा इसको मैं ऐसे कर देता हूँ, यहाँ देखिए एंसिबल V S F T P D, तो यहाँ पे आपको रोल का नाम क्या देना है इसका, इसको हटा दो, एक मिनट देखने दो। Role name, requirements, role variable, dependencies, license, B S D, author information, ठीक है।
ठीक है, BSD हो गया, ठीक है, इतनी सारी चीज़ में ऐड करनी है। तो मैं इसको कॉपी करके पेस्ट ही कर देता हूँ ना पूरी फाइल को, सेम फाइल बन जाएगी इसमें। ठीक है, मैं कॉपी कर पेस्ट कर देता हूँ। Modify the content of role so that it provide the potential information regarding the role. After modification the file should be following. तो आपकी फाइल इस तरह से अपीयर होनी चाहिए। तो मैं क्या करता हूँ, इस पूरी फाइल को हटा ही देता हूँ। ठीक है, जब फाइल अपीयर ऐसे होनी है तो सब कुछ ऐसे क्यों ना लिख दो इसमें। चलो पहले इतना कर देते हैं, एक मिनट। ये हमने पहले इतना लिखा, इसको प्लेस कर दिया। रोल एग्जाम्पल कोर्स, ठीक है, रोल वेरिएबल हो गया, ठीक है। एक एक बीच में स्पेस दे देते हैं इसके हम। <clears throat> यहाँ पे एक स्पेस दे दो, एक मिनट, यहाँ पे एक स्पेस आ जाएगा डिपेंडेंसी के बाद, ठीक है। और डिपेंडेंसी के बाद क्या लिखना है आपका, नन कर दो और बीएसडी लिख दो, तो यहाँ पे नन हो जाएगा। एग्जाम्पल, यहाँ पर डिपेंडेंसी कुछ नहीं है इसकी, हर कोई डिपेंडेंसी होती है तो यहाँ पे लिखते हैं हम कि इसकी ये डिपेंडेंसी है, तो कोई बंदा जब पढ़ेगा ना तो वो पता चल जाएगा उसमें रोल स्ट्रक्चर कहाँ डिफाइंड है, ये सब कुछ, ये इन्फॉर्मेशन है इससे रिलेटेड। तो होस्ट हो गया, रोल्स, रोल्स का यहाँ पे डिफाइन कर रखा है, इसको यहाँ पे हमें क्या करना है, सही तरह से प्लेस कर देना है इसको। होस्ट, ये सारी एंट्री यहाँ लिखी हुई है, इसका रोल स्ट्रक्चर उन्होंने यहाँ डिफाइन कर रखा है। प्लेबुक के एग्जाम्पल में होस्ट का नाम क्या है, सर्वर्स, रोल स्ट्रक्चर यहाँ पर डिफाइन कर रखा है, और ये बीएसडी है, तो डी कॉपी नहीं हुआ इसमें, ठीक है। तो अब देखते हैं सब कुछ सही है, लाइसेंस बीएसडी हो गया, रोल हो गया आपका, प्लेबुक, डिपेंडेंसी, सब कुछ ठीक है। अब ठीक है आपका। अब यहाँ एक लास्ट रह गया आपका, तो यहाँ पर नीचे आ जाइए इसको। तो ऑथर इन्फॉर्मेशन, ऑथर कौन है, Red Hat training at the rate Red Hat dot com, ठीक है। ये पूरा डिफाइन हो गया आपका, बस इसको सेव कर दो। <clears throat> मेटा फाइल आपकी अपडेट हो गई रीड मी वाली, जिससे कोई बंदा इसको रीड करेगा तो उसमें पूरी information R M R B F roles के अंदर से आपको जो टेस्ट वाला है डायरेक्टरी है वो हटा दो, आपके काम का नहीं है, तो टेस्ट डायरेक्टरी को यहाँ से हमने हटा दिया, ठीक है। क्रिएट अ न्यू प्लेबुक, कह रहा है कि नई प्लेबुक बनाइए आप और इसमें सारी एंट्री प्लेस कर दीजिए।
अच्छा, इन्होंने क्या किया, कुछ डायरेक्टरी, कुछ पार्टीशन बनाए हैं और वहाँ पर जाकर के उसकी इंफॉर्मेशन को प्लेस किया है, और लास्ट में ये वाली फाइल है। तो देखिए इसमें थोड़ा सा भी हमें और करना पड़ेगा, तो ये सारी चीज़ें इसमें हमें प्लेस करनी है। तो क्या प्लेस करना है, ये हमारा हो गया। एक प्लेबुक और बनानी है आपको इस नाम से, चलो इस नाम से प्लेबुक और बनाते हैं हम, ठीक है। ये बड़े बड़े देखिए ये चीज़ें थोड़ा सा आपको समझ में कब आएंगे, जब आपको सर्वर की नॉलेज हो जाएगी ना, एफटीपी क्या होता है, डीएनएस क्या होता है, अपाचे क्या होता है, ये आपको पढ़ना पड़ेगा आपको, क्योंकि अभी हम सर्वर नहीं पढ़ रहे, केवल उसको डेप्लॉय करना देख रहे हैं प्लेबुक के थ्रू। तो थोड़ी बहुत आपको जानकारी होगी तभी इस चीज में आप ये काम कर सकते हो। So you should have knowledge about the server also. Server का कोर्स अलग से होता है, ध्यान रखना। ये अभी हम सर्वर नहीं पढ़ रहे हैं, बट आपको पता होना चाहिए कि सर्वर में ही देखो V S F T P D की कॉन्फ़िगरेशन है, वही बंदा समझ पाएगा इसको, इसने थोड़ा बहुत कुछ काम किया होगा एफ टी पी पर, क्योंकि तभी उसे पता चलेगा एनोन का मतलब क्या होता है, एनोनिमस राइट होता है, लोकल राइट क्या होता है, इसमें ये सारी चीज शेयर हो रही है। ये तो बस हम प्लेबुक को लिख रहे हैं बस एक जस्ट, बट जिसे सर्वर नहीं पता तो नहीं कर सकता वो इसको, क्योंकि उसे उससे डेप्लॉय मतलब डेप्लॉयमेंट का मतलब क्या होता है, कोई चीज ऑर्केस्ट्रेशन करना है आपको, उससे रिलेटेड आपको जानकारी होनी चाहिए। अब रोल स्ट्रक्चर इन्होंने यहाँ पे क्या कर दिया, डिफाइन किया है। तो हमें बस प्लेबुक को सीखना है फिलहाल अभी कि चीजें कैसे कैसे हम प्लेस कर रहे हैं। यहाँ पर रोल स्ट्रक्चर डिफाइन कर दिया। आप इसकी जितनी प्रैक्टिस कर लोगे आपके लिए उतना बेनिफिशियल रहेगा। ये रोल स्ट्रक्चर यहाँ पर डिफाइन कर दिया, ठीक है। तीसरा काम क्या करना है आपको इसमें, ये टास्क डिफाइन करने, तो हम कुछ टास्क ले लेते हैं पहले, ये एक दो टास्क लेते हैं पहले हम, और दो टास्क आप यहाँ पर डिफाइन कर दीजिए। इसको बस प्लेबुक को बस मैनेज करना, कमांड ये चलानी है, और पार्टेड देखो, पार्टेड कमांड के थ्रू उन्होंने देखो यहाँ पे क्या किया है, पार्टीशन क्रिएट किया। देखो इंडेंटेशन सही है हमारा, नहीं यहाँ पे आएगा। आर्गुमेंट इन्होंने क्या पास किया है, क्रिएट वाला, तो कमांड के अंदर आर्गुमेंट है। देखो ये कमांड चलेगी, कमांड में आर्गुमेंट ये पास किया है, और क्रिएट वाला क्या करना है, पार्टीशन एक क्रिएट करना है, तो ये आर्गुमेंट पास करना है इसमें आर्गुमेंट्स। इस कमांड का यूज करके, पार्टेड कमांड का यूज करके अपना अपनी स्क्रिप्ट रन करनी है आपको, लेबल डिफाइन करना है, जीपीटी करना है, एमके पार्टीशन बनाना है, इतने एमबी का हंड्रेड परसेंट मतलब पूरा पूरा बना दो उसको।
दूसरा क्या करना है आपको इसमें, फाइल सिस्टम डिफाइन करना है। फाइल सिस्टम का नाम इस पार्टीशन को ले लो। देखो सब कुछ आ गया ना जो हमने पहले किया था, सब कुछ आ गया, पार्टीशन भी आ गया। देखो यहाँ पे फाइल सिस्टम का टाइप पार्टीशन क्रिएट करके दिखाया इन्होंने यहाँ पर। किसके लिए, एफटीपी सर्वर का डेटाबेस कहाँ स्टोर होगा, इस पर्टिकुलर पार्टीशन में स्टोर हो जाएगा। तो आपने पहले पार्टीशन क्रिएट किया, पार्टीशन को फाइल सिस्टम डिफाइन कर दिया। चलो फाइल सिस्टम, अब जैसे फाइल सिस्टम नहीं पता तो वो कैसे समझ सकता है कि एक्सएफएस क्या है, ये सब क्या है, आपने पढ़ा हुआ है तो आप इस चीज को समझ पा रहे हो। उसी तरह से सर्वर को कौन समझ पाएगा, इसने सर्वर पढ़े होंगे। अब जिस बंदे को ये नहीं पता क्या है, ये क्या है, सब कुछ हमने पहले पढ़ लिया है ये सब कुछ, तो हमें पता है कि एक्चुअल में सब कुछ क्या है। तो आपको जानकारी होना जरूरी है। अगर नॉलेज नहीं है तो आप प्लेबुक को प्रॉपरली समझ नहीं सकते कि प्लेबुक में जो लिखा हुआ है वो क्या है, या प्लेबुक आप लिख नहीं सकते, अपने अकॉर्डिंग डिजाइन नहीं कर सकते हो। अब ये तीसरा टास्क हम डिफाइन करने जा रहे हैं। तीसरे टास्क में इन्होंने देखिए पार्टीशन तो बना दिया, अब ये यहाँ से स्टार्ट हो गया सर्वर की इंफॉर्मेशन। पाथ इसका इन्होंने डिफाइन किया है फाइल मॉड्यूल का यूज करके। स्टेट क्या बना है, एक डायरेक्टरी पहले क्रिएट करो इस नाम से। दूसरा टास्क क्या अपना one two three four four, ठीक है। माउंट कर दो इसको। माउंट पता है हमें क्या होता है, तो हमें पता है माउंट का मतलब क्या होता है। क्या माउंट करना है, नेम बता दिया उसने, किसको कहाँ माउंट करना है, सोर्स हमारा ये है, और कहाँ माउंट करना है इसको, इस पर्टिकुलर पार्टीशन के फाइल सिस्टम के थ्रू माउंट करना है आपको इसे, सोर्स, और इसका माउंटेड और डंप, ये लिख लेते हैं तो उसके अंदर हम फाइल सिस्टम डंप फ्रीक्वेंसी, और ये इसका क्या है, फाइल सिस्टम कंसिस्टेंसी चेक के लिए इन्होंने टू नंबर लिया है। तो ये माउंट वाला कमांड हो गया। पहले एक फोल्डर बनाओ, यहाँ पे इसको माउंट कर दो, पार्टीशन बनाते हैं उसके बाद क्या करते हैं, माउंट करते हैं। तो देखो पूरा कंसेप्ट आ गया यहाँ पे आपका। यहाँ पे आपको थोड़ा सा कुछ समझ में भी आ गया, ये सब आपने कर लिया इसलिए। अब क्या करना है आपको इसमें, ये वाला दो टास्क और है इसमें, ये दो टास्क और डिफाइन कर दीजिए। तो आपको दो टास्क यहाँ पर सीरीज है, ठीक है, यहीं पर डिफाइन कर दो। ये दो टास्क बचे हमारे। फाइल मॉड्यूल का यूज करो और एक डायरेक्टरी और डिफाइन करनी है आपको इसमें, इस नाम से। ओनर इसका इसको बनाना है, रूट को, ग्रुप ओनर रूट को बनाना है इसको भी। परमिशन क्या देनी है आपको, ये परमिशन देनी है आपको इसमें। ऐसी लिनक्स की परमिशन क्या देनी है आपको इसमें, ये देनी है। और स्टेट क्या कर देना है उसको, ये डिफाइन करना है। ये सारा काम हो गया। नेक्स्ट लास्ट काम क्या है, रीडमी फाइल को कॉपी करना है। दिख रहा है आपका रीडमी फाइल, और ठीक है, इसको कॉपी मॉड्यूल का यूज करो डेस्टिनेशन क्या है, यहाँ पे कॉपी करना है इसको, कंटेंट, और एसिलियंस का टाइप क्या रखना है इसमें, ये रखना है। देखते हैं अब हम हमारा लास्ट स्टेप बचा है, यहाँ तक हो गया सब कुछ ठीक है। जब आप इसकी प्रैक्टिस करोगे ना, कितनी बार आपसे गलत होगा। जब मैंने स्टार्टिंग में ये किया था तो प्लेबुक एक बार में तो बनती नहीं थी, अब थोड़ा सा उसकी प्रैक्टिस हो गई है तो एक बार में वो बन जाती है, इसमें कोई दिक्कत नहीं आती। बट फिर भी बहुत सारी जगह पे कभी कभी प्रॉब्लम्स आती है, क्योंकि उसे रिकॉग्नाइज करना, इतना सब कुछ लिख रहे हो, अब कहाँ पे आपने क्या दिक्कत कर दी है क्या पता आपको। तो चेंज द साइट, अच्छा, to use newly created V S F T P D Y M L. तो देखिए यहाँ पे क्या किया है, देखो इन्होंने इसको चेंज कर, देखो आपने जो नई फाइल बनाई है ना, यहाँ पे क्या लिखा है आपका V S F T P D configure करके आपने जो बनाया है, इसको इंपोर्ट कर लो, यहाँ पे क्लाइंट वाला सेम रहेगा इसमें। देखिए तो यहाँ पे इसलिए चेंज किया है इन्होंने, इसमें कह रहा है कि जो आपने फाइल बनाई है न्यूली, अभी आपने जो क्रिएट की है वो यहाँ पे आप इसे यूज कर लीजिए। तो एक आप क्या करोगे, ठीक है, तो यहाँ से इसको मैं क्या करता हूँ, इसको चेंज कर देता हूँ। सो यहाँ से इसको लीजिए इस पर्टिकुलर वाई एम एल को और यहाँ पे उसको प्लेस कर दीजिए, ठीक है। एफ टी पी क्लाइंट ठीक है हमारा, सब कुछ ठीक है जी। अब एल एस करो, ये सब कुछ आपको दिख रहा है, ये कॉन्फ़िगर वाली फाइल आ गई, V S F T P D hyphen configure Y M L और Ansible V S F T P D dot Y M L site वाली फाइल आपकी यहाँ पे आ गई, इसमें आपने ये लिखा हुआ है सब। बस इसको रन कर दो इस लास्ट वाली फाइल को, बस इसमें कोई एरर नहीं आना चाहिए, इसका मतलब हमारा सब कुछ काम सही हो गया। <clears throat> चलो ठीक है, फिर सब कुछ बन गया हमारा प्रॉपरली। देखो कितना सारा टास्क हुआ है, इतना सब कुछ ये आपको लगता है कि बहुत इजीली हो रहा है आपका टास्क, जब हम इसको करेंगे ना तो बहुत टफ होता है आपका रियल एनवायरनमेंट्स में, क्योंकि ये तो सब कुछ हमारे सामने दिख रहा था, हमने सब कुछ बनाते गए। <clears throat> एक प्लेबुक को डिजाइन करना उससे नेटवर्क के अकॉर्डिंग चीज़ें टफ हो जाती हैं। अभी हम जस्ट कॉपी पेस्ट कर रहे हैं, अगर मैं लिखता भी ना इसमें तो बहुत सारी मिस्टेक होती है लिखने में ही, मैं बस जस्ट कॉपी पेस्ट का ऑप्शन यूज कर रहा हूँ, तब जा करके पूरा पूरा प्रैक्टिकल इतने पर्टिकुलर टाइम में हो पा रहा है आपका। देखो इतना सारा टास्क हुआ है आपका, ये कोई छोटा मोटा टास्क नहीं है, इट्स कॉल्ड डेप्लॉयमेंट। इसी को बोलते हैं कि V S F T P D आपने डेप्लॉय किया और पार्टीशन में बन गया। देखो इसका, क्योंकि सर्वर का डेटाबेस स्टोर कहाँ होगा, इस पर्टिकुलर पार्टीशन में स्टोर होगा, समझ गए? ऐसे चलती चीजें।
बस इसको क्या कर दो, लैब को फिनिश कर दो। ये चैप्टर पूरा यहाँ तक क्या हो गया आपका, कंप्लीट हो गया। ये सारा टास्क हटा रहा है सारी चीज़ों को, जो हमने जितना टास्क परफॉर्म किया ना सबको हटा रहा है भैया। तो ये कंसेप्ट है आपका, इन चीज़ों को यूज़ करिए आप लोग, ठीक है। बस ये लैब फिनिश हो गया, अपेंडिक्स आ गया आपका, ये था आपका। बताइए कोई डाउट हो तो यहाँ तक। हाँ जी, कोई डाउट तो नहीं किसी को भी? डाउट तो खैर हो गए, मुझे पता है, इसीलिए आप लोगों की आवाज़ नहीं आ रही है, क्योंकि अभी तक आपने, मुझे नहीं लगता कि किसी ने भी एक भी प्रैक्टिकल किया होगा, चैप्टर स्टार्ट भी किया होगा। यहाँ तक देखो एंड हो गया अब आपका, बस एक चैप्टर बचा है आपका। चैप्टर मैंने कितने पढ़ा दिए, दस चैप्टर पढ़ा दिए आपको मैंने, बस एक चैप्टर बाकी है आपका, टोटल ग्यारह चैप्टर हो गए। प्रैक्टिस आपने बिल्कुल नहीं की होगी। तो जब तक आप इसकी प्रैक्टिस नहीं करोगे, मैंने जब स्टार्टिंग की थी एनसीबल का, जब नया नया ये वर्जन आया था आपका, उस समय मुझे कितनी परेशानी हुई थी इसको परफॉर्म करने में, सारी चीज़ों को रिकॉल करने में, क्योंकि ये सब कुछ मेरे लिए भी क्या था, नया था। पहले हमारी training हुई रेड हैट से, फिर मैंने उसकी प्रैक्टिस की, कई सारे मैंने बैचेज लिए, तो कम से कम अब दो साल हो गए, तो चीज़ें थोड़ी सी आपको आसान लग रही हैं कि सर ने दो मिनट में लिखी, ये सारी चीज़ चल गई आपका। एक जब प्लेबुक जब मैं लिखता था तो पहले बहुत सारे एरर्स आते थे उसमें, कभी स्पेस की गलती, कहीं कुछ मिस्टेक, कहीं कुछ मिस्टेक। तो जब आप इसे करोगे तो बहुत सारी मिस्टेक्स आएंगी। फिर मुझे पता है मैंने इसमें कितनी मेहनत की है, तब जा कर के ये चीज़ें इतनी आसानी से हो रही हैं, वरना इतना आसान नहीं होता है, ध्यान रखना, क्योंकि मुझे पता है ना। तो देखिए मैंने तीन आपको एक्सरसाइज करके दिखाई इस पर्टिकुलर चैप्टर में, ठीक है। अब हम आ जाते हैं अपने उसी पर्टिकुलर टॉपिक पर, थोड़ा सा जो बचा था आपका यहाँ पर चैप्टर नंबर टेन, वापस आ रहे हैं हम। एक लास्ट चैप्टर बचा आपका, बस ये वाला ये टॉपिक है। तो मैं अभी बस जस्ट पांच मिनट में स्टार्ट करता हूँ आपका, ठीक है। कुछ पूछना तो नहीं किसी को? तो बस पांच मिनट वेट करिए आप, उसके बाद मैं इसमें से ना एक एक्सरसाइज आज खत्म कर दूँ। इसमें टोटल कितने एक्सरसाइज है, one two three four five. एक एक्सरसाइज आज खत्म कर दूंगा और दो दिन हमारे पास इस वीक में है, तो एक एक दिन में हम दोनों एक्सरसाइज खत्म कर लेंगे इसमें। तो पहले हम यहाँ से स्टार्ट करते हैं, ठीक है, पहली एक्सरसाइज। तो बस दो मिनट का टाइम दो मुझे बस, उसके बाद मैं स्टार्ट करता हूँ इसको। हाँ और ना तो बोल दिया करो।
तो देखिए अब हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक रहेगा वो रहेगा chapter 10 automating Linux administration task. कि लिनक्स के अंदर जितना सारा जो टास्क है वो ऑटोमेशन के थ्रू परफॉर्म करना है। इसमें हम कौन कौन सी एक्सरसाइज करने वाले हैं, एक तो सॉफ्टवेयर इंस्टॉलेशन वाली, यूजर मैनेजमेंट वाली, बूटिंग प्रोसेस वाली, स्टोरेज मैनेजमेंट वाली और नेटवर्क कॉन्फ़िगरेशन वाली। तो टोटल इसमें इतनी एक्सरसाइज जो हमें इसमें कवर करनी है इस पर्टिकुलर सेक्शन के अंदर, सारी की सारी लैब है ऑटोमेशन से रिलेटेड जो हमें परफॉर्म करनी है। तो पहला टास्क रहेगा मैनेजिंग सॉफ्टवेयर एंड सब्सक्रिप्शन, कि आपको कोई पैकेज इंस्टॉल करने हैं, आपका अपना सब्सक्रिप्शन कैसे ऑन करना है, उससे रिलेटेड यहाँ पर क्या है प्लेबुक आपको डिजाइन करनी है। <clears throat> तो managing packages with Ansible, Ansible के थ्रू आप कैसे पैकेजेस इंस्टॉल करोगे, <clears throat> कौन कौन से मॉड्यूल का यूज करोगे पैकेज को इंस्टॉल करने के लिए। तो आपको पता है कि हम पैकेज को इंस्टॉल करने के लिए कौन सी कमांड यूज कर रहे थे, यम कमांड यूज करते हैं। तो एंसिबल मॉड्यूल में होता है यम पैकेज मैनेजर हम यूज कर सकते हैं। यम पैकेज मैनेजर, यम क्या एक पैकेज मैनेजर है। इसमें हम डीएनएफ भी यूज कर सकते हैं, डीएनएफ, डीएनएफ भी क्या एक पैकेज मैनेजर है कि मैनेज होस्ट पे अगर कोई पैकेज आपको इंस्टॉल करना है तो उनको पैकेज को हैंडल करने के लिए हमारे पास ये पैकेज मैनेजर होता है, यम बोलते हैं। तो जैसे पैकेज को इंस्टॉल करना होता है तो हम यम पैकेज के थ्रू क्या कर सकते हैं, हम इंस्टॉल कर सकते हैं, और ये पैकेज आपका क्या हो जाता है, इंस्टॉल हो जाता है। ये हम पहले से देखते आ रहे हैं। यही सेम टास्क जैसे कि आपको जैसे एंसिबल के थ्रू करना है और वही टास्क आपको यम की कमांड के थ्रू करना है, तो एंसिबल में वो चीज ऐसे लिखोगे और यहाँ पे सीधे सीधे हम कमांड चला देंगे, ठीक है। जैसे कि अगर आपको क्या करना है, कोई पैकेज आपको यम के थ्रू, यम कमांड के थ्रू अपडेट करना है तो आप केवल इतना लिखोगे यम अपडेट करके, अगर एचटीटीपी अपडेट करना है तो ये लिख दोगे, अगर सारे पैकेज अपडेट करने हैं तो केवल क्या लिख दोगे, अपडेट लिख दोगे, सारे पैकेज आपके अपडेट हो जाएंगे। जैसे यहाँ पे कोई पैकेज मुझे अपडेट करना है तो अपडेट करने के लिए लेटेस्ट क्या होता है ये लिखते हैं इसमें हम। अगर आपको सारे पैकेज अपडेट करने हैं तो यहाँ पे स्टार लगा दो, कोई नाम नहीं लिखोगे। जैसे मुझे ये वाला पैकेज अपडेट करना है तो यहाँ पे लिखो, अगर मुझे सारे पैकेज अपडेट करने हैं तो मैं ऐसे लिखूंगा इसमें। अगर आपको कोई पैकेज हटाना है तो कमांड से ऐसे यूज करोगे। अगर वही चीज अगर आपको क्या करना है इसके अंदर यूज करना है तो यम करके आप नेम बता दोगे और इसको क्या कर दोगे, आप सेंड कर दोगे, ठीक है। अगर कोई ग्रुप के थ्रू कोई इंस्टॉलेशन करनी है आपको तो ग्रुप के थ्रू कोई भी इंस्टॉलेशन कैसे ऐसे करोगे, जैसे यम ग्रुप कमांड होती है, डेवलपमेंट टेस्टिंग, ये सब मैंने आपको लास्ट टाइम RSCSA में करके भी बताया था आपका सारी चीजें। यही चीज अगर आपको प्लेबुक के थ्रू करनी है तो प्लेबुक में ऐसे लिखोगे नेम बता दोगे सिंगल कोट में अपने ग्रुप का नाम और उसको इंस्टॉल कर दोगे। कोई चीज आपको लिस्टिंग करनी है, कोई पैकेज आपको हटाना है यम के थ्रू, ग्रुप नेम के थ्रू, तो आप इस पैकेज को हटाओगे कैसे? तो यहाँ से आप क्या कर दोगे, केवल एब्सेंट लिख दोगे। क्या लिखोगे? केवल एब्सेंट लिखोगे इसमें। यहाँ पे कैसे करोगे? रिमूव कमांड चलती है। वही चीज कोई आपको स्पेसिफिक पैकेज इंस्टॉल करना है, जैसे पर्ल है, पर्ल का मुझे पैकेज इंस्टॉल करना है वन फाइव पॉइंट सिक्स वाला वर्जन इंस्टॉल करना है, तो हम इसमें कैसे लिखेंगे? यम मॉड्यूल पर्ल, पर्ल का जो वर्जन है 5.26, ये मिनिमल वाला इंस्टॉल करना है तो मिनिमल इंस्टॉल हो जाएगा आपका। तो यहाँ पे कैसे करोगे? एट द रेट लगाओगे, पर्ल लिखोगे, 5.26 मिनिमल कर दोगे, प्रेजेंट हो जाएगा आपका ये। ऐसे यहाँ पे ऐसे भी कर सकते हो, ये सब लिखा हुआ आपका। तो ये आपको बता रहा है कि जब आप क्या कर रहे हो, कोई यम के थ्रू कोई पैकेज आपको इंस्टॉल करना है। यहाँ पे तुम्हारा टॉपिक क्या है, हमारा चैप्टर ये है, चैप्टर 10। इसमें हमें क्या सीखना है, पहले पैकेज को इंस्टॉल करना। पैकेज को इंस्टॉल करने के लिए देखो यम के थ्रू कमांड यूज करोगे तो ये वाली कमांड चलेगी, जबकि यही चीज प्लेबुक में लिखोगे तो ऐसे लिखोगे। अगर आपको कोई पैकेज क्या करना है, अपडेट करना है, तो आपने ये वाली कमांड लिखी, यहीं पे अपडेट करोगे तो लेटेस्ट लिखोगे। लेटेस्ट क्या होता है, अपडेट करने के लिए होता है। सारे पैकेज अपडेट करने हैं तो स्टार लगा दो। <clears throat> पैकेज को रिमूव करना है तो कमांड में ऐसे करते हैं, हम प्लेबुक में ऐसे करते हैं। ग्रुप के थ्रू कोई चीज इंस्टॉल करनी है तो ग्रुप में प्लेबुक में ऐसे लिखते हैं, वही चीज यहाँ पे कमांड से ऐसे लिखते हैं। अगर आप कोई पैकेज आपको ग्रुप के थ्रू हटाना है कमांड के थ्रू तो ऐसे हटाओगे और प्लेबुक में ऐसे हटाते हैं हम, ठीक है। कोई स्पेसिफिक पैकेज इंस्टॉल करना है मॉड्यूल का यूज करके, ग्रुप होता है मॉड्यूल एक लास्ट है तो मॉड्यूल में ऐसे चलेगा आपका, ठीक है। तो पूरा पूरा कंसेप्ट है इसमें आपका। तो ऑप्टिमाइज मल्टीपल पैकेज इंस्टॉलेशन, कि आपको कई सारे पैकेज डालने हैं तो यम लिखो और इस तरह से आप उनकी लिस्ट बना दो, क्योंकि इसके अंदर लूपिंग फंक्शनैलिटी होती है तो आपको लूप लगाने की जरूरत नहीं है। आप चाहो तो लूप में भी डाल सकते हो, लूप यूज कर सकते हो, बट इसके अंदर खुद के अंदर भी लूपिंग की फंक्शनैलिटी होती है। आपको इसमें लूप कीवर्ड या एट्रीब्यूट आपको सेट नहीं करना है। तो देखो यहाँ पे मैंने कहीं भी एट्रीब्यूट आपका सेट नहीं इसमें आपका, और यहाँ पे देखिए क्या एट्रीब्यूट सेट किया गया लूप नाम का। तो ये जब आइटम में से इसको उठाएगा पहले यहाँ रखेगा, फिर इसको उठाएगा यहाँ रखेगा, फिर इसको उठाएगा यहाँ रखेगा और इनको इंस्टॉल कर देगा। तो लूप से ये सारी चीज उठाएगा, बट यहाँ पे साथ ही साथ यहाँ पे मैंने लिस्ट बना दी इसकी। तो name keyword accept the list, इसको भी क्या करता है, एक्सेप्ट कर लेता है, बट बता रहा है कि with this syntax Ansible install the packages in a single yum transaction, this will सारी चीजों के इंस्टॉल करने, तो आप लूप लगा सकते हो इसमें आप। कह कि avoid using method requiring the module to perform, कह रहा कि अगर आप चाहो तो यम मॉड्यूल की जगह पे क्या यूज करो, ये वाला यूज कर लो आप इसमें, क्या One of each packages. इसमें कुछ फैक्ट भी होते हैं आपके जो मैंने आपको लास्ट टाइम डिस्कस किए थे। Packages underscore fact manager automatically क्या होगा इसमें डिफाइन हो जाएगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे कुछ आपका ये सब बताया है, डिबग करके प्रिंट करके यहाँ पे कुछ आपको दिखाया गया आपका, ठीक है। और एक आपका प्लेबुक यहाँ पर रन करके कुछ आपको दिखाई गई है। एंसिबल फैक्ट का यूज करके भी हम चीजें यूज करते हैं जो मैंने आपको लास्ट टाइम भी बताई थी। रिव्यूइंग अल्टरनेटिव मॉड्यूल, कह रहा कि इसका एक और मॉड्यूल होता है, आप चाहो तो यम मॉड्यूल यूज करो, चाहो तो डीएनएफ मॉड्यूल यूज कर लो, इन दोनों में से जो चाहो यूज कर लो। डीएनएफ ज्यादातर फेडोरा में यूज होता है आपका, और ये ज्यादातर कहाँ यूज होता है आपका रेड हैट, क्योंकि इसको डेवलप ही किसने किया था, इसने। डीएनएफ फेडोरा का कंसेप्ट है, बट फेडोरा के अंदर हम ये वाला भी यूज कर सकते हैं और रेड हैट के अंदर भी हम डीएनएफ यूज कर सकते हैं। दोनों पैकेजेस हैं। जब इसका रेड हैट का जो पैकेज मिलेगा तो यहाँ पर ये पैकेज कब इंस्टॉल करेगा, जब इसको रेड हैट मिल जाएगा, और यहाँ पे कब पैकेज इंस्टॉल करेगा, जब इसको फेडोरा मिल जाएगा। तो ये कुछ कंडीशन आपको लगा के यहाँ पे दिखाई गई है, ठीक है। अब इसको यूज कैसे करेंगे, रजिस्ट्रेशन कैसे करोगे आप इसका, तो ये सेम रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है आपका। सब्सक्रिप्शन मैनेजर रजिस्टर करोगे, आपको एक लाइसेंस परचेज करना पड़ेगा इसका, तो आपको ये वाला सब्सक्रिप्शन ऑन करना पड़ेगा इस तरह से, ठीक है। ये सब इस तरह से प्लेबुक के थ्रू कैसे लिखोगे, यहाँ पे यूजर का नाम दे दोगे, पासवर्ड दे दोगे, पूल आईडी जो भी आपका मिला हुआ है उसमें आपका ये कर दोगे, ठीक है। तो ये पूरा उसी का है। इसके दो वर्जन होते हैं इसमें, बेस ओएस एक, बेस ओएस करके डिबग करके, तो ये रेपोजिटरी आर एच एस एम की क्रिएट हो जाएगी आपकी, ठीक है। अब आपको declaring yum repository, yum repository बनाते कैसे हैं? अगर आपको प्लेबुक के थ्रू एक यम रेपोजिटरी आपको दस सिस्टम पर डिप्लॉय करनी है तो कैसे करोगे, ऐसे लिखना पड़ेगा आपको। तो यहाँ पे यम रेपोजिटरी करके मॉड्यूल होता है रेपो फाइल बनाने के लिए। तो फाइल का नाम क्या होगा, एग्जाम्पल, फाइल का जो क्या होगा ये डिस्क्रिप्शन नहीं, उसका जो आईडी होती है वो डिफाइन हो जाएगी, ये इसका डिस्क्रिप्शन हो जाएगा, बेस यूआरएल की इंफॉर्मेशन हो जाएगी, इनेबल्ड हम वन लिखते हैं, यस करोगे, जीपीजी चेक यस हो जाएगा। ये पूरा कंसेप्ट है यम रेपोजिटरी बनाने के लिए, ठीक है। जैसे इस तरह से आपका हम जब हम लिखते थे आर एस सी एस मैंने आपको ऐसे बताया था कि आपका यह नाम लिख दो, ये आपका जस्ट आईडी हो जाएगी, ये इसका लोकेशन हो जाएगा बेस यूआरएल का, इनेबल्ड यस कर दो, जीपीजी चेक यस कर दो, इसका ये डिस्क्रिप्शन हो गया। तो देखो यही चीज आप प्लेबुक में ऐसे डिफाइन करोगे और यही चीज आप यम के अंदर जैसे लिनक्स कमांड के अंदर करना है आपको यम रेपोजिटरी क्रिएट करनी तो इस तरह से क्रिएट करोगे, ठीक है। ये पूरा प्रोसेस आपको यह समझाया गया। ये चीज अगर आपको जीपीजी इंपोर्ट करनी है तो यहाँ पे देखो ये कमांड टास्क और ऐड हो जाएगा आपका कि जीपीजी की आपको यस कर दिया, यहाँ पे आपने देखा है ना यस लिखा है जीपीजी चेक, तो आपको जीपीजी की कहाँ रखी हुई है वहां से अब इसे इंपोर्ट करना पड़ेगा। तो बाय डिफॉल्ट ये उसी पर्टिकुलर डायरेक्टरी के अंदर डीवीडी जो मीडिया होता है आरएचएल का, वहीं पे एक फाइल होती है आरपीएम जीपीजी की एग्जांपल करके, उसका पूरा पाथ यहाँ पे दे दोगे और एचटीटीपी के थ्रू इसे इंपोर्ट करा दोगे तो वहां से ले लेगा उसको। तो आरपीएम अंडरस्कोर की करके एक मॉड्यूल होता है, उसके थ्रू इस पर्टिकुलर की को क्या कर लेगा, एक्सेप्ट कर लेगा। तो ये पूरा का पूरा यहाँ पे आपका प्ले, आपका जो यम की जो कॉन्फ़िगरेशन फाइल है वो यहाँ पे क्रिएट होगी, मतलब रेपोजिटरी फाइल, कॉन्फ़िगरेशन फाइल नहीं बोलेंगे, रेपोजिटरी फाइल बोलेंगे इसको। ये क्रिएट हो जाएगी आपकी। बस ये हमें प्रैक्टिकल करके देखना है कि how to create yum repository by using the playbook. तो प्लेबुक का यूज करके चीजों को हम कैसे यूज करेंगे इस टॉपिक में हमें डिस्कस करना है। तो इसकी छोटी सी एक्सरसाइज है जो मैं आपको करके दिखाऊंगा अभी, जिसमें पहला काम क्या करना है, configure yum repository by using this particular module, import the RPM key and install the package by using the facts. So obtain information, install packages on the host using the package underscore facts module. ठीक है, इसकी एक छोटी सी एक्सरसाइज है ये, ये हम कर लेते हैं। आज हम इतना ही करेंगे, इस एक्सरसाइज में ज्यादा नहीं है, थोड़ा सा ही है। ठीक है, ये पूरी इस तरह से आपको प्लेबुक दिखेगी, इसको यूज करके देखना है हमें लास्ट। उसके बाद मैं कल जो स्टार्ट करूंगा वो मैनेजिंग यूजर्स एंड ऑथेंटिकेशन। तो इसलिए दो क्लास हैं, कोई मिस मत करना, क्योंकि यहाँ पे एक्चुअल में आपको समझ में आएगा कि ऑटोमेशन क्या होता है, क्योंकि पूरा का पूरा टास्क क्या है, यहाँ पे सब कुछ ऑटोमेशन करके दिखाया गया, फुली ऑटोमेशन। देखो हमने क्या क्या सीख लिया, सब कुछ सीख लिया, अब हमें केवल ऑटोमेशन रन करना है। हमने सीख लिया जिंजा टेम्पलेट क्या होता है, हमने सीखा कि वेरिएबल्स क्या होते हैं, इन्वेंट्री फाइल क्या होती है, सब कुछ सीख लिया, उसी को बस यहाँ पे यूज करना है बस ऑटोमेशन में। तो पहला प्लेबुक आपको ये वाला रन करना है, इसको सीखना अभी हमें। <clears throat> तो देखिए एक एक करके मैं पूरे टास्क को आपको परफॉर्म करके दिखाता हूं, दस पंद्रह मिनट में आपकी एक्सरसाइज कंप्लीट हो जाएगी। ठीक है, देखते चलिए ध्यान से। ठीक है, मैं इसको स्टार्ट करता हूं। ठीक है, तो देखिए इसकी जो फाइल बनेगी वो सिस्टम करके सॉफ्टवेयर करके एक डायरेक्टरी बन जाएगी ये वाली। इसके अंदर चलिए, सारा टास्क आपको इसके अंदर ही परफॉर्म करना है। यहाँ पे देखिए एक एनसिबल की कॉन्फ़िगरेशन फाइल बना दी इन्होंने, डेवऑप्स यूजर है, इन्वेंट्री नाम से फाइल है, प्रिविलेज एस्केलेशन में बिकम यस है, बिकम मेथड सूडो, बस इतना ही लिखा है इसमें इन्होंने। ठीक है, और कैट करके इन्वेंट्री फाइल में चेक करो, केवल एक मशीन की entry, that is server A dot lab dot example dot com.
तो सबसे पहले सीडी करके आप इसमें आ गए, being begin writing repo underscore playbook define a single play. इसमें एक सिंगल प्ले डिफाइन करना है इस प्लेबुक के अंदर, that target all host add vars clauses, vars नाम का क्लॉज डिफाइन करना है आपका, that define a single variable custom underscore PKG with a value example underscore MOTD. इस नाम से एक पैकेज होगा आपका जो आपको इसमें डिफाइन करना है, ठीक है। तो ये वेरिएबल का नेम होगा, इसकी वैल्यू हो गई, ठीक है। ये बस आपको इसमें डिफाइन करना है किसके अंदर, इस पर्टिकुलर प्लेबुक के अंदर। तो चलिए हम प्लेबुक बना लेते हैं। विम करके मैंने प्लेबुक बनाई और इसमें ये पर्टिकुलर आपका एक टास्क छोटा सा डिफाइन कर दिया, ठीक है। तो होस्ट ऑल हो जाएगा, सारे मशीन्स पे आपको काम करना है। आई प्रेस करिए, इसमें वेर्स कस्टम टास्क, तो वेरिएबल डिफाइन कर दिया कस्टम अंडरस्कोर पीकेजी करके एग्जांपल अंडरस्कोर हाइपन एमओटीडी। पहला टास्क क्या रहेगा इसमें, जो हम पहला टास्क यहाँ पर डिफाइन करेंगे, <clears throat> कह रहा कि ऐड टू टास्क, दो टास्क आपको ऐड करने हैं। Fact package underscore packages manager आपका ऑटोमेटिकली इनेबल करना है आपका। तो add the first task to the playbook, configure manager keyword आपको डिफाइन करना है। पैकेज अंडरस्कोर फैक्ट्स मॉड्यूल का यूज करना है। So this is the manage package underscore fact module with the value auto, automatically इसका यूज करेगा ये। पहला टास्क आपको ये डिफाइन करना है, तो यहां से कॉपी करो, पहला टास्क आप यहां से क्या करिए, डिफाइन कर दीजिए, ठीक है। आपको इस मॉड्यूल का यूज करना है और मॉड्यूल करके ये आपको इसमें एक पैरामीटर सेट कर देना है आपका। पहला पैरामीटर आपका सेट हो गया, तो आप यहाँ पे आ जाइए, दोबारा से दूसरा टास्क डिफाइन करिए। इस मैसेज को डिबग करना है बस, और डिबग में लिखा क्या है इन्होंने आपको बताता हूँ। डिबग मॉड्यूल का यूज करके वेरिएबल आपको यूज करना है, ansible underscore fact dot packages में जाइए, कस्टम अंडरस्कोर पैकेज नाम का जो कस्टम वेरिएबल डिफाइन कर रखा है इसको यूज कर लीजिए। बट कब यूज करना है, जब ये डिफाइंड होगा। तो इन्होंने देखिए क्या कंडीशन लगा रखी है कि अगर ये आपका डिफाइंड हो पहले से, इनपुट में क्या होना चाहिए, ansible underscore packages dot packages करके। कस्टम पैकेजेस अगर आपका यहाँ पे डिफाइन नहीं करोगे, अगर ये मैंने यहाँ पे डिफाइन नहीं किया होता वेरिएबल के अंदर तो नहीं चलेगा। तो देखो ये पहले से डिफाइंड भी है तो कंडीशन लगा रखी है, डिफाइंड होगा तो चलेगा, ठीक है। अब इसको बस प्लेबुक को रन करके देखो, बस ये इतना टास्क, एक छोटा सा टास्क यहाँ पे हमें डिफाइन करना है। अब इस प्लेबुक को रन करके देखो, एंसिबल हाइपन प्लेबुक करो आप यहाँ पे इसको रन कर दीजिए।
ठीक है, इसने क्या दिखाया आपको एरर में? एक टास्क इसने स्किप किया है, ओके आपके दो हो गए। Debug task is skipped because example hyphen motd package is not installed on the remote host. ये इसमें इंस्टॉल नहीं था इसलिए इसने इसको स्किप कर दिया। तीसरा टास्क आपको ऐड करना है, आपको क्या ऐड करना है आपको, अब आपके एक यम रेपोजिटरी आपको क्रिएट करनी है। तो add third task that uses yum underscore repository module to ensure the configuration of internal yum repository की कॉन्फ़िगरेशन करनी है on this particular remote host machine. So yum repository configuration is stored in this particular location by using this particular name. तो आपको ये नेम आपको क्या करना है, डिफाइन करना है। रेपोजिटरी की आईडी आपको क्या देनी है, ये देनी है। यूआरएल की इंफॉर्मेशन आपको ये देनी है इसमें। Repository is configure to check RPM GPG signature. Repository का डिस्क्रिप्शन आपको क्या देना है, ये पर्टिकुलर डिस्क्रिप्शन देना है। तो ये सब आपको डिफाइन करना है, किस नाम से आपको फाइल बनानी है, इस नाम से आपको। तो ये पर्टिकुलर प्लेबुक आपको डिफाइन करनी है। तीसरा टास्क आपको यहाँ पे आपको क्या करना है, डिफाइन करना है। तो तीसरा टास्क लिखिए इसके अंदर, इसको ओपन कर लीजिए और यहाँ से तीसरा टास्क आप इसमें डिफाइन कर दीजिए। तो ये क्या करेगा पहले, क्योंकि अभी वो पैकेज एक्चुअल में है नहीं वहां पे, तो इंस्टॉल नहीं किया उसने, इसलिए वहां पे स्किप हो गया। आई प्रेस करते हैं तो पहले हम क्या करते हैं, अपनी खुद की एक रेपोजिटरी क्रिएट कर लेते हैं जिससे कि पैकेज वहां से वो इंस्टॉल करेगा। तो ये तीसरा टास्क हमने यहाँ से लिया, इसकी प्लेबुक में हमने ये डिफाइन कर दिया कि आपको एक यम के थ्रू यम अंडरस्कोर रेपोजिटरी का मॉड्यूल है, इस मॉड्यूल का यूज करो और आपको एक फाइल बनानी है। फाइल का जो आईडी होगा वो ये रहेगा, डिस्क्रिप्शन ये रहेगा इसमें, फाइल का नाम क्या रहेगा, एग्जाम्पल रहेगा, बेस यूआरएल की इंफॉर्मेशन ये रहेगी इसमें, और जीपीजी चेक यस रहेगा। ठीक है, इसको इन्होंने इनेबल वाला कंसेप्ट नहीं लिया यहाँ पे, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, उसके बाद फोर्थ टास्क आपको ये डिफाइन करना है, यहाँ से की क्या कर लेगा, जीपीजी की कॉपी कर लेगा, क्योंकि जीपीजी की यस की गई है। इसको इन्होंने इनेबल इसने नहीं किया क्योंकि इन्होंने इसको इनेबल करके कोई पैकेज इंस्टॉल करके दिखाया नहीं होगा इसमें। ठीक है, अब यहाँ पे आपको फोर्थ टास्क डिफाइन करना है। ये हमारा फोर्थ टास्क हो गया। आरपीएम के थ्रू की लेनी है आपको, ये की रहेगा और इसका स्टेट, ये इसका स्टेट हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए कह रहा है कि पूरा जो आपका जो प्लेबुक है, अब कोई पैकेज इंस्टॉल करके देखो, आपका फिफ्थ टास्क क्या करना है, पैकेज आपको इंस्टॉल करना है ये वाला। तो ये पैकेज इंस्टॉल करके आपको दिखाना भी है कि जब आपने रेपोजिटरी बना ली, रेपो फाइल आपने क्रिएट कर दी, तो ये आपका रेपो क्रिएट होने के बाद आपको एक पैकेज इंस्टॉल करके देखना है। तो यह मॉड्यूल का यूज करो, यह मॉड्यूल का यूज करके ये नेम ले लो, मॉड्यूल का नेम ये है, और इसका स्टेट क्या होना चाहिए, प्रेजेंट होना चाहिए। ये पैकेज आप इसमें इंस्टॉल कर लो। <clears throat> हो गया, ये सारा टास्क है। सिक्स टास्क क्या करना है, जब पैकेज इंस्टॉल हो जाएगा तो मुझे मैसेज डिबग करके दिखाओ कि पैकेज आपका इंस्टॉल हुआ कि नहीं हुआ। तो सिक्स टास्क क्या करना है आपका, इसको डिबगिंग के थ्रू आपको मुझे शो भी करना है कि पैकेज इंस्टॉल हुआ कि नहीं हुआ। तो दोबारा से मैं आता हूं इसके अंदर, और आपको क्या करना है, इसमें ये टास्क आपको यहाँ पे डिफाइन करना है। तो देख लीजिए इस टास्क को यहाँ से ठीक चल रहा है, डिबग मॉड्यूल का यूज़ करिए। जब ये इंस्टॉल हो जाएगा पैकेज तो आपको दिखाएगा। वेरिएबल इन्होंने यहाँ पे डिफाइन किया है, एक मिनट रुकना, वेरिएबल, हाँ ठीक है, डिबग वेरिएबल आपका वेयर्स के अंदर से यूज़ कर लेगा, when condition लगा रखी है, ठीक है। चलिए, तो डिबग मॉड्यूल का यूज़ करके वेरिएबल ये यूज़ करेगा और when condition का भी यूज़ करेगा जब ये सारी चीज़ डिफाइंड होगी। अब ये बन गई आपकी प्लेबुक, तैयार हो गई प्लेबुक आपकी। कह रहा कि पूरी प्लेबुक ऐसे दिखेगी आपको, ऐसे एंटायर प्लेबुक ऐसे आएगी आपकी। कह रहा कि प्लेबुक रन कर दो अब आप। चलो प्लेबुक को रन कर लेते हैं। एंसिबल, एंसिबल हाइपन प्लेबुक, और लास्ट में इसका एक बार मैं सिंटेक्स चेक करके दिखाता हूँ आपको इसमें। So hyphen hyphen S Y N T X syntax hyphen C H E C K. एक बार देखते हैं कोई सिंटेक्स में कोई एरर तो नहीं है। एक बार इसको मैं ड्राई रन करके दिखाता हूँ आपको, ठीक है। चल जानी चाहिए अगर कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें तो। अभी स्किप कर रहा है, जब मैं इंस्टॉल करूंगा तो स्किप नहीं होगा, ठीक है ना, क्योंकि मैं इसको ड्राई रन किया है, क्योंकि अभी वो पैकेज इंस्टॉल करेगा ना, उस पर्टिकुलर में वो पैकेज रखा हुआ है। देखो हो गया, और यहाँ पे पैकेज आपका इंस्टॉल हो गया। तीन काम हुए, स्किप दो हुए इसमें, ठीक है। तो देखते हैं कि किस तरह से टास्क दिखा है इसमें आपका, ये सब दिखा रहा है आपका, ये पूरा प्लेबुक इस तरह से मिलेगा आपका। और अच्छा, इसमें कुछ आपका मिस हो गया था। ओके, चेंज में इतना, और यहाँ पे स्किप दो टास्क हुए हैं, ठीक है, सही है। इसके बाद क्या करना है, insert a task immediate after install example MOTD package task using the package underscore fact module to update the package facts. Set the modular package manager. आपको यहाँ पे वैल्यू ये सेट कर देनी है आपको इसमें, और क्या वैल्यू सेट करनी है इसमें आपको, ये वाला पूरा जो यहाँ पे आपने लिखा है ना इसमें, इसके बाद ये नहीं लिखा है इसमें, देखिए ये वाला, तो वहाँ पे ऑटो आपको सेट करना है। तो मैं देखता हूँ इसमें ये वाला सेट है कि नहीं है। एक बार दोबारा आइए इसमें प्लेबुक के अंदर, और हमें ये कहाँ देखना है, इंस्टॉल एग्जाम्पल एमओटीडी पैकेज, ठीक है, इसी के बात करना है आपको। एक टास्क यहाँ पे आपको ऐड कर देना है और ये टास्क आपको यहाँ पे ऐड करना है। एक मिनट, कॉपी नहीं हुआ इसका मतलब हमारा टास्क ये इंसर्ट कर दो आप इसको, कुछ गलत कॉपी हो गया मुझे लग रहा है। यू प्रेस करते हैं, दोबारा से कॉपी करते हैं, अब ठीक है। <clears throat> ये आपका मॉड्यूल नेम है, पैकेज अंडरस्कोर फैक्ट मॉड्यूल का यूज करके मैनेजर डिफाइन कर रखा है, ठीक है, सही है सब कुछ। अब तो ये हो गया आपका इंसर्ट द टास्क इमीडिएट, ये हमने इसको यूज कर लिया, राइट एंड क्विट किया। देन अब आप इसको रन करिए, इतना होने के बाद दोबारा से रन करिए आप इसको। अच्छा, इसको पैकेज को पहले हटाया गया है, करके पैकेज पहले क्या करिए आप इसको हटाइए पहले पैकेज को, जो पैकेज इंस्टॉल हो गया ना आपका, उस पैकेज को हटा दीजिए। तो हटाने के लिए उन्होंने एडॉक कमांड यूज की है, ये पूरा आप सेंड कर दिया। देखिए कि कोई पैकेज, देखो मैंने आपसे कहा था कि पैकेज इंस्टॉल करना है, अनइंस्टॉल करना है, तो एंसिबल ऑल एम मॉड्यूल नाम है इसका, इस पैकेज का, ये अनइंस्टॉल हो जाएगा इसमें से, ठीक है। जब ये पैकेज आपका हट गया आपका, दोबारा से आप ये कमांड चलाओगे तो बता रहा है आपने कोई चेंज नहीं किया, इसका मतलब वो टास्क आपका हट चुका है। कह रहा है कि दोबारा प्लेबुक को रन करो। अब आप, अब ये प्लेबुक में दो स्किप के एरर आ रहे थे ना, अब वो इसको स्किप नहीं करेगा। अब इसको दोबारा रन करिए, इसका मतलब जब मैंने प्लेबुक में चेंज किया होगा ना, उसमें कहीं ना कहीं कोई मिस्टेक हो गई है। मिस्टेक पता है क्या हुई है, इसका इंडेंटेशन सही सेट नहीं हो पाया। दिख रहा है आपका जो इंडेंटेशन जब मैंने कॉपी किया था ना वो, तो प्रॉपर कॉपी देखो इंडेंटेशन कहाँ मैच कर रहा है आपका, मैच नहीं कर रहा ना, तो इसको थोड़ा पीछे करो, अब इंडेंटेशन मैच करेगा इसका। अब देखो मैच कर रहा है इसका इंडेंटेशन। अब ये इंडेंटेशन तो मैच कर गया, बट ये वाला भी पीछे है इसमें, तो एक सिंटेक्स एरर आपका था ये, ठीक है। तो जब भी आप प्लेबुक में कोई चेंज कर रहे हो, अगर आपने कोई सिंटेक्स मैच, इसलिए हमेशा पहले सिंटेक्स मैच कराया करो। अब देखिए चल जाएगी प्लेबुक हमारी। छोटी सी मिस्टेक थी आपकी, वो तुम्हारी पकड़ में आ गई, वरना हम जो ढूंढते रहते उसमें कहाँ पे था, बस हो गया काम। ये लैब आपकी फिनिश हो जानी चाहिए आपका। अब देखिए ओके हो गया, चेंज में स्किप केवल वन किया पहले वाले में, फिर उसने जब पैकेज को इंस्टॉल कर दिया है, फिर आपको जो मैसेज में डिबग करके दिखा है प्रिंट, देखिए आपका इस package module package Ansible underscore package dot package में कस्टम फैक्ट को उसने सर्च किया, आर्किटेक्चर क्या है इसका, ई पॉच पैकेज का नाम बताया था, रिलीज क्या है इसका, पूरा पैकेज इंस्टॉल हुआ कि नहीं हुआ, देखो पैकेज इंस्टॉल हो चुका है आपका, इसने पूरा यहाँ पे चेक करके आपको दिखाया। ऑटोमेटिकली ये इस पैकेज मैनेजर का यूज करेगा, एंसिबल फैक्ट का यूज करके आपको दिखा देगा सामने वाली मशीन पे ही पैकेज इंस्टॉल हुआ कि नहीं हुआ, हाँ इंस्टॉल हो चुका है, देखिए समझ गए। तो इस तरह से शो पैकेजेस, आपको यहाँ पे पैकेजेस को चेक करेगा। पहले इसने यहाँ पे स्किप किया है क्योंकि पहले गैदर फैक्ट किया है, फिर उसके बाद इंश्योर किया है, आरपीएम की पैकेज को इंस्टॉल कर दिया, पैकेज इंस्टॉल होने के बाद ये मैसेज आपको डिबग हो गया। ये था पूरा का पूरा कंसेप्ट, ठीक है। चलिए आज हम बस इतना ही करेंगे इसमें। अभी आपकी जो चार एक्सरसाइज बाकी हैं वो हम कल करेंगे, ठीक है। ठीक है जी, बहुत बहुत धन्यवाद आप सब लोगों का, इतनी चीजें आप सुन लेते हो मुझसे, दो घंटे लगातार कुछ बोलते नहीं हो, अच्छी बात है।